नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका कंपटीशन कम्युनिटी के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में। मैं आज आपको फिर से बायोलॉजी का एक नया चैप्टर पढ़ाने वाला हूं और वह है श्वसन तंत्र। ध्यान रखिएगा, respiratory system, ठीक है। लेकिन हमने यहाँ पर एक हिसाब से एक अलग यहाँ टॉपिक दिया है, ठीक है, एक हेडिंग दिया है जिसका नाम है breathing and exchange of gases. तो ध्यान रखिएगा, आपको आपके इस जो लेक्चर में हम किस चीज़ की चर्चा करेंगे, तो हम चर्चा करेंगे हम श्वसन तंत्र के बारे में। ध्यान रखिएगा, श्वसन तंत्र के बारे में, और इस श्वसन तंत्र का काम क्या है, ठीक है। ये जो श्वसन तंत्र जिसकी हम बात कर रहे हैं, ये क्या वर्क परफॉर्म करता है, ये करता है ब्रीदिंग करता है, यही एक्सचेंज ऑफ गैसेस करता है। तो ध्यान रखिएगा, इस क्लास या इस सेशन का हमारा जो टॉपिक है श्वसन तंत्र, और इसमें हम ये पढ़ने वाले हैं कि ह्यूमंस जो होते हैं, ठीक है, ये किस प्रकार से ब्रीदिंग करते हैं। तो बेसिक ह्यूमंस का ही हमको respiratory ऑर्गन्स और respiratory system को हमको इसमें पढ़ना है। तो सबसे पहले हम इस बात की चर्चा कर लेते हैं श्वसन के बारे में। तो मुझको पता है कि आप में से बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी होंगे, ठीक, जो बायो से संबंधित ना हो, नहीं होंगे, या जिन्होंने इसको ठीक से नहीं पढ़ा होगा, ठीक, उनको हम एक चीज़ पे हमेशा डाउट रहता है। ध्यान रखिएगा, एक हो गया श्वसन, ठीक है, ध्यान रखिएगा, और दूसरा होता है श्वसन के अलावा एक हो गया हमारा ब्रीदिंग। ब्रीदिंग को हम क्या कहते हैं, श्वासोच्छ्वास, श्वासोच्छ्वास, ध्यान रखिएगा, दो चीजें हैं यहाँ, ठीक, श्वासोच्छ्वास, ठीक है। अब समझिएगा इसको, ठीक, क्या तात्पर्य है इसका। तो पहला का जो मीनिंग है, ठीक है, अगर इंग्लिश में हम देखेंगे तो इसका मतलब हो जाएगा रेस्पिरेशन, ठीक है, और दूसरा का हो जाएगा ब्रीदिंग, ब्रीदिंग। तो आपको मैं बताऊं कि अभी तक आप में से अधिकतर लोग जो है इन दो परफॉर्म दोनों को अलग-अलग नहीं समझ के एक ही समझ रहे थे, ठीक है। वास्तव में जो श्वसन होता है, ठीक, ये इसका संबंध रेस्पिरेशन से है, जो इंग्लिश में हम जिस वर्ड को स्पेसिफाई वर्ड को यूज़ करते हैं। इसका अर्थ क्या होता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए कंपेयर करते हुए बताएंगे। और श्वासोच्छ्वास का अर्थ क्या होता है, श्वासोच्छ्वास जो है, ठीक, ये जो है सांस लेने की क्रिया है। समझिएगा इस चीज़ को, क्या है, सांस लेने की क्रिया, यानी breathe in and breathe out. जो हम सांस अंदर लेते हैं और जो सांस हम बाहर लेते हैं, इसी क्रिया को हम किस नाम से जानते हैं, हम ब्रीदिंग के नाम से जानते हैं। हिंदी में इस प्रकार से इसके अलग-अलग नामकरण है या नाम है। रेस्पिरेशन जो होता है, ठीक है, इसको हम हिंदी में श्वसन शब्द के लिए यूज़ करते हैं। अब यहाँ आपको समझना है, ठीक, श्वसन का अर्थ क्या होता है, ठीक, तो ध्यान रखिएगा, ठीक, श्वसन जो है एक आपका बड़ा ब्रॉड कंसेप्ट है और उसी के अंदर हमारा ब्रीदिंग आता है। तो समझिएगा, ठीक है, व्हाट इज ब्रीदिंग अगर कहा जाए तो ब्रीदिंग मतलब ब्रीदिंग जो है, ठीक, एक प्रकार से रेस्पिरेशन ही है, ठीक है, लेकिन कंप्लीटली नहीं है, ठीक है, यानी रेस्पिरेशन, रेस्पिरेशन जो है ये ब्रॉडर एस्पेक्ट है और उसी का एक छोटा पार्ट है हमारा ब्रीदिंग। होता क्या है, ध्यान रखिएगा, जैसे मैं आपको एक उदाहरण लेके समझा रहा हूँ। हम अभी सांस ले रहे हैं, मैंने ये सांस लिया, ये जो वायु है या जो एयर है, जो एटमॉस्फेरिक एयर है, ये हमारे फेफड़े में आया, लंग्स में आया, ठीक। ये जो फेफड़े है यहाँ पर एक्सचेंज ऑफ गैसेस होता है, अर्थात गैसों का आदान प्रदान। किन गैसों का? तो हमने जो गैस अंदर की ओर इंटेक किया है इसमें ऑक्सीजन की मात्रा ज़्यादा होती है, ठीक है, या वायुमंडल में जो मात्रा होती है उसी मात्रा के हिसाब से बता रहा हूँ, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड अगर इसकी कंपेयर करें तब की बात है, ठीक, ऑक्सीजन। अब ये जो हम अंदर, हम जिसको हम कहते हैं ऑक्सीजन जनित वायु को हम जब अंदर लेते हैं तो अंदर में देखेगा आप फेफड़ों में, ठीक, फेफड़ों में, ठीक, एयर वोकल्स पाए जाते हैं, ठीक है, अर्थात वायु कूपिकाएं पाई जाती है। इस वायु कूपिका में, ठीक, ये वायु चला जाता है और वहां पर एक्सचेंज ऑफ गैसेस होता है, अर्थात इस वायु का जिसको अभी हमने सांस के रूप में अंदर लिया, ठीक, इस वायु से ऑक्सीजन जो है डिफ्यूज होकर ब्लड में चला जाता है, ध्यान रखिएगा। और ब्लड से, ब्लड में ध्यान रखिए जो कार्बन डाइऑक्साइड था जो विभिन्न प्रकार के उपापचय क्रियाओं के दौरान बने थे वो वापस फेफड़े पे आते और वो जो अपशिष्ट कार्बन डाइऑक्साइड है वो भी डिफ्यूज होके कहाँ जाते हैं, ठीक, इस हमारे, ठीक, वायु कूपिका में। किसके वायु कूपिका में, ठीक है, एवियोल्स की बात कर रहे हैं, वो है फेफड़ों के एवियोल्स में। अर्थात इस प्रकार, ठीक है, जो हमने सांस लिया इसमें का ऑक्सीजन चला गया ब्लड में और जो ब्लड में ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहा था कार्बन डाइऑक्साइड वो चला आया किसमें, ठीक, फेफड़े में। और ध्यान रखिए वो फिर से सांस के माध्यम के द्वारा उसका हम निकासी कर लेते हैं, यानी हमने ऑक्सीजन लिया, ठीक है, और ध्यान रखिए यहाँ पर एक्सचेंज ऑफ गैसेस हो रहा है और अगले प्रक्रम में हमने जो सांस छोड़ा उसमें कार्बन डाइऑक्साइड बाहर चला गया। तो ध्यान रखिएगा इसी को हम ब्रीदिंग कहते हैं। ये केवल एक स्टेप है किसका, रेस्पिरेशन का, ठीक है। चलिए हमारा जो बेसिक फोकस है वो रहेगा इसी रेस्पिरेशन पे, ठीक, रेस्पिरेशन नहीं कहना चाहिए, ठीक है, ब्रीदिंग पे रहेगा, ठीक, समझिएगा ब्रीदिंग पे रहेगा। चलिए अब हम चलते हैं और आपको ये समझा देते हुए चलते हैं कि इन दोनों में डिफरेंस जो था इसको हमने अभी पढ़ा। अब देखिएगा इसका डिफरेंस क्या है। तो चलिए जो डिफिनेशन के हिसाब से इसके डिफरेंस को हम देखते हुए चलते हैं। तो सबसे पहले समझिएगा ब्रीदिंग, ठीक, ब्रीदिंग का मतलब है ये जो सांस लेने की क्रिया, इस चीज को मैं यहाँ लिख दे रहा हूं, सांस, जिसको श्वासोच्छ्वास कहते हैं, साधारण शब्दों में सांस कहते हैं, इंग्लिश में रखिएगा याद ना, ठीक, आसानी से याद होता है। रेस्पिरेशन हिंदी में इसको हम श्वसन कहते हैं, ध्यान रखिएगा श्वसन, ठीक है, सा है ये। चलिए ठीक, व्हाट इज ब्रीदिंग, तो ब्रीदिंग क्या होता है, ठीक, it is a continuous continuous process that involves both inhalation, ठीक, ध्यान रखिएगा, एंड एक्सहेलेशन, ठीक, अर्थात दो चीजें होती है, एक को कहते हैं हम, ठीक, सांस को अंदर लेना, ठीक है, और एक को कहते हैं सांस को बाहर लेना, ठीक है। अर्थात ध्यान रखिएगा जब हम सांस को अंदर लेते हैं, ठीक है, एक वो प्रक्रिया होगी जिसको हम इंग्लिश में इन इनहेलेशन कहते हैं, दूसरा हो गया जो अंदर फेफड़े में जो वायु थी उसको बाहर निकालना, उसको कहते हैं एक्सहेलेशन, ठीक है। तो इनहेलेशन और एक्सहेलेशन के माध्यम से ये परफॉर्म होता है, अर्थात ब्रीदिंग के दो स्टेप है, कौन कौन सा, ठीक, पहला इनहेलेशन, दूसरा एक्सहेलेशन। अब इसी को किस रूप में समझेंगे यहाँ पर, ठीक है, हिंदी में अगर हम चर्चा करें तो ठीक है, जो श्वसन होता है, सॉरी श्वसन बार बार आएगा वर्ड, उससे अच्छा मैं ब्रीदिंग की बात कर रहा हूं। ये जो ब्रीदिंग होता है इसमें दो प्रकार के क्रिया होती है। पहला होता है अंतः श्वसन, ध्यान रखिएगा अंतः श्वसन, और दूसरा होता है निःश्वसन। समझिएगा इस चीज को, निःश्वसन, श्वसन। तो ये दो चीजें हैं, अंतःश्वसन, निःश्वसन। इसी को क्रमशः हम इनहेलेशन और एक्सहेलेशन के नाम से जानते हैं और कंबाइंडली इसी को हम क्या कहते हैं, ब्रीदिंग कहते हैं। ठीक है, अर्थात आप जो सांस ले रहे हैं, ठीक, इस सांस लेने की प्रक्रिया में दो स्टेप हो गया। पहला स्टेप हो गया सांस को जो वायुमंडल से हवा को हमको अपने फेफड़े में लाना, ठीक है, और फेफड़े में आ गया, ये एक स्टेप हो गया। दूसरा स्टेप हो गया फेफड़े में ऑलरेडी जो पहले से भी हवा आई है, ध्यान रखिएगा अंदर से, ठीक है, हवा के बजाय हम कहें कार्बन डाइऑक्साइड, या ये कहें कि निष्कासन योग्य जो गैसें हैं, ठीक, वो जो हमारे फेफड़े में अब वो जो है वापस जाएगा। ठीक है, तो इन दोनों को कंबाइंड रूप से हम क्या कहते हैं, इसी को हम कहते हैं, ठीक, ब्रीदिंग कहते हैं। ध्यान रखिएगा। ठीक है, अब दूसरा स्टेप है, इसी का हम आगे चलते हैं रेस्पिरेशन में, समझिएगा। ठीक, जहां पर ये इनहेलेशन और एक्सहेलेशन में है से संबंधित है, इससे इसका कोई संबंध नहीं है, इसका ये प्रोसेस यहाँ होता ही नहीं है। अब समझिएगा, ठीक है, ये जो ऑक्सीजन है जिसको अभी हमने इंटेक किया था, ठीक है, ऑक्सीजन ये चला गया सेल में। कहाँ चला गया? सेल में, अर्थात कोशिका में। ठीक है, और ध्यान रखिएगा आपने जो भोजन किया था वो भोजन जो है पचने के बाद उसका जो सबसे सरल अवयव है वो भी पहुंच जाता है कोशिकाओं में। अब कोशिका के अंदर होने वाले श्वसन को ही हम रेस्पिरेशन कहते हैं। ध्यान रखिएगा, श्वसन एक्चुअली में होता है कोशिका में, इसलिए इस प्रकार के श्वसन को हम अंतः कोशिकीय श्वसन के नाम से भी जानते हैं। अब देखिएगा यहाँ पर this process in which food is broken, तो बेसिक रूप से इसको अंडरलाइन कर लीजिएगा, this process in which food is broken in the cell, ठीक, to release energy is known as respiration. अर्थात श्वसन वह प्रक्रिया है जो कोशिकाओं में होता है, जो मानव के या कोई भी प्राणी के कोशिकाओं में होता है, और उस कोशिका में क्या करता है, वो फूड को ब्रोकन करता है ताकि एनर्जी को रिलीज कर सके। और ये जो परफॉर्म है, ये जो वर्क है, ये परफॉर्म होता है माइटोकॉन्ड्रिया में। ध्यान रखिएगा, माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है, अर्थात, ठीक है, आपको पता है कि भोजन मतलब हम शरीर के कोशिका का विद्युत ग्रह हम किसको कहते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया को कहते हैं। तो वही विद्युत ग्रह में, ठीक है, फूड का क्या हो रहा है, ब्रोकन हो रहा है, वहां से एनर्जी रिलीज हो रहा है। तो थोड़ा यहीं पर कंपेयर करो यार, ये क्या है, केवल सांस ले रहा है, वो जो ऑक्सीजन आया हमारे अंदर में पूरे ब्लड के माध्यम से शरीर के विभिन्न कोशिकाओं में पहुंच गया। अब कोशिका के अंदर क्या हो रहा है, कोशिका के अंदर हो ये रहा है कि वो ऑक्सीजन उस फूड पार्टिकल को क्या कर रहा है, ऑक्सीडाइज कर रहा है, अर्थात उसका ऑक्सीकरण कर रहा है। और ऑक्सीकरण करने के फलस्वरूप उस भोजन से ऊर्जा मुक्त हो रही है, जिसके कारण हम यहाँ खड़े हैं, आप वहां सुन रहे हो, ठीक है, मैं यहाँ पढ़ा रहा हूं, आप वहां पढ़ रहे हो। तो ये जो हम अपने दैनिक जीवन में जो हमको ताकत मिलती है, एनर्जी मिलती है, ये कहाँ से मिलती है, इसी श्वसन के माध्यम से मिलती है। अगर ऑक्सीजन नहीं जाता, ठीक है, फूड को ब्रोकन नहीं करता, फूड को ब्रोकन नहीं करता तो ध्यान रखिएगा एनर्जी रिलीज नहीं होता। ठीक है, तो बड़ा सिंपल सा चीज है। अर्थात हम यहां पर ये, ये कहें कि ठीक रेस्पिर अब ब्रीदिंग जो है एक फिजिकल प्रोसेस है, ठीक, ये एक यांत्रिक प्रक्रिया है, ध्यान रखिएगा, या भौतिक प्रक्रिया है, ठीक, ध्यान रखिएगा भौतिक या यांत्रिक प्रक्रिया है, ध्यान रखिएगा इसमें किसी भी प्रकार का केमिकल चेंजेस नहीं होते हैं, इसमें फिजिकल चेंजेस या फिजिकल आपको एक्टिविटी दिखाई देती है, इसलिए इसको फिजिकल प्रोसेस कहा गया है। इस बात को आप नोट कर लीजिए। दूसरा चीज ध्यान रखिएगा, रेस्पिरेशन। रेस्पिरेशन में चूंकि भोजन का अपघटन हो रहा है, भोजन को तोड़ रहे हैं, इसलिए हम कहेंगे यहां पर यह बायोकेमिकल प्रोसेस है। बायो का मतलब ठीक जैव रासायनिक क्रिया है ये, ध्यान रखिएगा क्या है ये, जैव रासायनिक, जैव रासायनिक क्रिया है, ठीक है, रासायनिक क्रिया, ठीक, आया समझ में। तो हमारा ब्रीदिंग क्या हो गया, सांस लेने की क्रिया, ये ब्रीदिंग जो है ठीक ये है हमारा यांत्रिक क्रिया, और ये हो गया आपका ठीक जैव रासायनिक क्रिया। ठीक है, तीसरे पॉइंट पे आते हैं, breathing is a part of respiration. बिल्कुल सही सही बता रहा है, ब्रीदिंग जो है उस रेस्पिरेशन का पार्ट है। हम यहां से ऑक्सीजन ले रहे हैं तब तो फेफड़े के पास जा रहा है, तब फेफड़ा क्या कर रहा है, उसको पूरे ब्लड में ठीक है ट्रांसपोर्ट कर दे रहा है, तभी तो कोशिकाओं में ऑक्सीजन पहुंच के ठीक है क्या करता है, उस फूड पार्टिकल को क्या कर रहा है, ऑक्सीडाइज कर रहा है। तो सीधी सी बात है, ठीक है, तो ये क्या है, ठीक, ये जो है आपका ब्रीदिंग जो है, breathing is a part of respiration. जबकि रेस्पिरेशन क्या, it involves the release of energy, अर्थात इसका संबंध यहां पर ऊर्जा के मुक्त करने से है। ध्यान रखिएगा, ऊर्जा के क्या करने से है, मुक्त करने से है। ठीक है, तो ये चीजें आपको समझ में आ गई होगी। तो अब मामला क्लियर हुआ। यहाँ पर क्या क्लियर हुआ कि ब्रीदिंग अलग चीज है, रेस्पिरेशन अलग चीज है। Respiration is only performed in cell, ध्यान रखिएगा ये प्रक्रिया हमेशा कोशिका के अंदर होती है, और श्वसन जो है ये एक यांत्रिक क्रिया नहीं है। ठीक, जिसको हम बोलते हैं सामान्य शब्दों में श्वसन कर रहे हैं, श्वसन नहीं कर रहे हैं, ठीक, हम ब्रीदिंग कर रहे हैं, ठीक, आपका विशेष रूप से, या कहें विज्ञान की भाषा में हम ब्रीदिंग कर रहे हैं, और वो जो ऑक्सीजन है वो ऑक्सीजन जा रहा है हमारी कोशिकाओं में, और कोशिका में हो रहा है उसका श्वसन। तो श्वसन का मतलब आप लगभग ये लगभग क्या आप ये समझिए कि भोजन से ही ठीक ऊर्जा विमुक्तिकरण की प्रक्रिया को ही हम श्वसन करते हैं कहते हैं। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए ठीक है इंडिविजुअली इस चीज़ को देखते हुए चलते हैं। तो चलिए ठीक है, ब्रीदिंग क्या है अब आपको थोड़ा सा आसानी से इस चीज़ को समझने में, मतलब आसानी से समझ में आएगा। The process in which air moves in and out of the lungs, ध्यान रखिएगा, ठीक, ये लंग्स है, ये फेफड़े हैं, ठीक, ये क्या है, फेफड़े हैं, देखिएगा इस प्रकार से फेफड़े होते हैं, ये फेफड़े हैं, ठीक है। तो क्या बता रहा है भाई, हमारा डेफिनेशन क्या बता रहा है? The process in which air moves in and out of the lungs is known as breathing. इसका मतलब ये हुआ कि ये जो वायु है, ठीक है, हम क्या कर रहे हैं, ऑक्सीजन युक्त वायु को अंदर ले रहे हैं और जो ऑलरेडी यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड इस चीज को बाहर निकाल रहे हैं, यानी हम एयर को क्या कर रहे हैं, इन कर रहे हैं और आउट कर रहे हैं, ठीक है। This is carried out through various respiratory organs, ठीक है। अर्थात यह जो प्रोसेस है, यह जो प्रक्रिया है, कोई एक अंग के द्वारा नहीं होती है, इसके लिए बहुत सारे अलग-अलग अंगों की आवश्यकता होती है। तो ध्यान रखिएगा, ठीक है, ब्रीदिंग अर्थात ठीक सांस लेने की क्रिया में ठीक एक से अधिक अंग भाग लेते हैं, ठीक, ध्यान रखिएगा, एक से अधिक अंग, अधिक अंग भाग लेते हैं, ठीक है, यहां तक समझ में आया। ठीक, आगे बढ़ते हैं। Breathing is a simple give and take process. Breathing जो है एक लेन देन की क्रिया है या एक लेन देन की प्रक्रिया है, तो इसको आप यहाँ पर समझ गए। ठीक, ध्यान रखिएगा, सांस के लिए, सांस के माध्यम से आप हम वायु को अंदर ले रहे हैं और ऑलरेडी जो अंदर में वायु था कार्बन डाइऑक्साइड युक्त, उसको हम बाहर कर रहे हैं, तो यही क्या है, ठीक, यही ब्रीदिंग है। अब चलिए, ठीक, this process of taking, taking in oxygen rich air. अब ध्यान रखिएगा, इसी प्रोसेस को हम दूसरे तरीके से देखते हैं। ये जो सांस लेने के दौरान हम ऑक्सीजन युक्त वायु को अंदर लेते हैं, दैट इज कॉल्ड, ठीक, इनहेलेशन। इसी को हम क्या कहते हैं, अंतः श्वसन कहते हैं। ध्यान रखिए, अंतः श्वसन कहते हैं। अर्थात इसके माध्यम से ठीक वायु जो है हमारे फेफड़े के अंदर आ रही है, ठीक, दिस इज को, इसी को हम क्या कहते हैं, इनहेलेशन अर्थात अंतः श्वसन कहते हैं। दूसरा ध्यान रखिएगा, on the contrary the process of giving out air, ध्यान रखिए giving out air that is rich in carbon dioxide, अर्थात कार्बन डाइऑक्साइड से युक्त वायु को बाहर निकालने की प्रक्रिया को हम एक्सहेलेशन के नाम से जानते हैं। एक्सहेलेशन का मतलब हो गया निःश्वसन। ध्यान रखिएगा, हिंदी में थोड़ा सा दिक्कत होता है साइंस में, निःश्वसन क्यों? क्योंकि अगर मान लीजिए क्वेश्चन में इस नहीं निःश्वसन की जगह पे हिंदी में कुछ और वर्ड का भी यूज किया जा सकता है, ठीक है, और भी कुछ वर्ड मतलब सिनोनिमस वर्ड देखा जाए तो बहुत सारे सिनोनिमस वर्ड हो जाते हैं, लेकिन इंग्लिश में अगर इसका यूज करेगा तो इनहेलेशन और एक्सहेलेशन ही यूज करेगा। इसलिए मैं सजेस्ट कर रहा हूं कि आप बायो या साइंस में अधिकतर जो है इंग्लिश वर्ड को क्या करें आप, ठीक है, प्राथमिकता दें। चलिए, तो यहां पर ब्रीदिंग समझ में आ गया, और चलिए अब ब्रीदिंग के बाद रेस्पिरेशन को भी हम देख लेते हैं, ठीक है। Respiration in the process through which, समझिएगा आराम से, ठीक, respiration in is the process through which living organism take in oxygen. चलो ये तो उसी का पार्ट है, take in oxygen and give out carbon dioxide, ठीक है, क्यों यही तो हम ब्रीदिंग है, यही तो ब्रीदिंग है ना, और breathing is a part of respiration, ठीक, which we have already discussed. यानी कि ब्रीदिंग क्या है, breathing is a part of respiration, अर्थात ब्रीदिंग को तो हमको लाना ही पड़ेगा। लेकिन ये पार्ट जो दूसरा आ रहा है टू रिलीज एनर्जी, ये ब्रीदिंग का पार्ट नहीं है, एक्चुअल में यही काम है हमारे रेस्पिरेशन का। ध्यान रखिएगा, रेस्पिरेशन का, रेस्पिरेशन का मतलब हो गया श्वसन का, ठीक है। चलिए, so naturally respiration is a is a major and vital process of gas exchange, ठीक है। अर्थात अब यहां हम ये कह सकते हैं कि रेस्पिरेशन जो है एक मेजर और महत्वपूर्ण, मेजर मतलब बड़ा, वाइटल मतलब महत्वपूर्ण प्रोसेस है गैस एक्सचेंज का, ठीक। गैस एक्सचेंज तो ब्रीदिंग के माध्यम से ही हो चुका है, और वो जो गैस एक्सचेंज के बाद जो गैस हमारे पास आया यानी सेल के पास आया, अब उस सेल से एनर्जी मुक्त करने का काम किसका था भाई, माइटोकॉन्ड्रिया का था। और इसी प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, श्वसन कहते हैं, ठीक है। हिंदी में हम अगर इसी को देखेंगे तो आप समझिए इस चीज को, ठीक है। अच्छा, हमारे पास एक लाइन और बचा है, द ट्रांसपोर्ट ऑफ गैसेस, ठीक, ध्यान रखिएगा, during respiration both oxygen and carbon dioxide, simple से बात है, are carried out by the blood cell, ठीक है। ऑक्सीजन जो आ रहे हैं, ऑक्सीजन जो जा रहे हैं, ठीक, इसका मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन क्या है, अर्थात इसके आने जाने का साधन क्या है, तो वह है ब्लड, ठीक है। अब आगे बढ़ते हुए इसी का हिंदी में हम लोग देख लेते हैं, कोशिकाओं में यह ऑक्सीजन भोजन विखंडन में सहायता करती है। कोशिका में भोजन व विखंडन प्रक्रम में ऊर्जा विमुक्त होती है या ऊर्जा मुक्त होती है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और इसे कोशिकीय श्वसन भी कहते हैं हम। सभी जीवों की कोशिकाओं में कोशिकीय श्वसन होता है या कोशिकीय श्वसन पाया जाता है। तो बड़ा सिंपल सा इसका मीनिंग है, ठीक है। पहला तो इसका अगर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछा जाएगा तो यहीं से पूछेगा कि है क्या, ठीक। तो एक आपका बायोमैकेनिकल प्रोसेस है या बायोकेमिकल प्रोसेस है, बायोमैकेनिकल नहीं बायोकेमिकल प्रोसेस है, ठीक है, कौन, रेस्पिरेशन। और दूसरे को हम कहेंगे फिजिकल प्रोसेस है, कौन, आपका ब्रीदिंग। आया समझ में? चलिए अब हम रेस्पिरेशन के बारे में पढ़ते हैं कि रेस्पिरेशन जो है कितने प्रकार से होते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर चर्चा करते हैं कि रेस्पिरेशन जो है प्रमुख रूप से दो प्रकार से होते हैं, समझिएगा इस चीज को, दो प्रकार से होते हैं। पहला को हम कहते हैं वायवीय श्वसन, ठीक है, अर्थात एरोबिक रेस्पिरेशन, अर्थात वह श्वसन जिसमें हमको रिक्वायरमेंट होता है ऑक्सीजन का, ठीक है, ध्यान रखिएगा, हेडिंग को ही चलते हैं पहले चर्चा करते हैं। दूसरा होता है अवायवीय श्वसन, एन एरोबिक रेस्पिरेशन, वह श्वसन, ठीक है, श्वसन जिसमें हमको ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं होती है, ध्यान रखिएगा, ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में, ठीक, भोज्य पदार्थों का क्या करते हैं, अपघटन करते हैं, ठीक है। अब वो कैसे होता है, तो सब पहले वाले प्रक्रिया प्रक्रिया में समझ लीजिएगा, ठीक, ध्यान रखिएगा, वायवीय श्वसन में ग्लूकोज, ग्लूकोज मतलब अपना C six H twelve O six, ध्यान रखिएगा ग्लूकोज, ये जो ग्लूकोज है इसका ऑक्सीजन की उपस्थिति में हम क्या कर रहे हैं, अपघटन कर रहे हैं। तो सामान्य रूप से ये किसमें टूट जा रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड में टूट जा रहा है, ठीक, वाटर में टूट जा रहा है यानी एच टू ओ में टूट जा रहा है, एच टू ओ में टूट जा रहा है और साथ ही साथ ये एनर्जी रिलीज कर रहा है। ध्यान रखिएगा, एनर्जी क्या कर रहा है, रिलीज कर रहा है। तो आप बड़ा सिंपल तरीके से समझिएगा, ठीक है। जब ग्लूकोज का ऑक्सीकरण होता है तो क्या मिलता है, ठीक है, पहला प्रश्न यही बनता है। जब ग्लूकोज का ऑक्सीकरण होता है तो सबसे पहले हमको मिलता है कार्बन डाइऑक्साइड, और ये कार्बन डाइऑक्साइड इस प्रकार आप एरो बना दीजिए, उड़ जाता है, अर्थात बाद में ये वायुमंडल में फिर चला जाता है निःश्वसन के माध्यम से। मिलता है जल और मिलता है ऊर्जा, और इसी ऊर्जा का हम यूज़ करते हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। यही ऊर्जा की वजह से हम अपने डेली वर्क को परफॉर्म करते हैं, ठीक है। अर्थात वायवीय श्वसन के माध्यम से हमको क्या मिलता है भाई, कार्बन डाइऑक्साइड और जल और हमारे उपयोग के लिए ऊर्जा मिलती है। चलिए हम पढ़ लेते हैं अवायवीय श्वसन को, ठीक है, ध्यान रखिएगा। ये क्या होता है, इसमें जो ग्लूकोज होता है, इस ग्लूकोज का जो ऑक्सीकरण है ये ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है, यानी कि यहाँ पर ऑक्सीजन नहीं होता। तो देखो यार इसका रिजल्ट अलग आएगा, ठीक है। अगर किसी एक चीज़ की उपस्थिति है तो अलग रिजल्ट आता है, नहीं है तो अलग रिजल्ट आता है, ठीक। जैसे कि अगर टीचर टेस्ट के समय या एग्जाम के समय एग्जामिनेशन हॉल में है, ठीक, तो सबका रिजल्ट क्या आता है सबको पता है। अगर नहीं है, थोड़े देर आधे घंटे के लिए बाहर चले गए तो देखो रिजल्ट बदल जाता है। कहने का मतलब सबका नंबर जो है इंक्रीज हो जाते हैं। तो मेरा तात्पर्य बस यही है, ठीक है, कि एक छोटा सा ये देखिएगा, ये ऑक्सीजन क्या है, ये आपका ऑक्सीडाइजर है, ठीक, ये ऑक्सीकरण करने वाला एजेंट है, और वो एजेंट ही नहीं रहेगा तो सीधी सी बात है भोजन का ऑक्सीकरण नहीं होगा, ठीक है। वो एक अलग प्रकार की प्रक्रिया होती है और इस चीज़ की भी हम चर्चा करेंगे, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा इसमें बनता है एल्कोहल, ठीक है, और कार्बन डाइऑक्साइड और साथ ही साथ ऊर्जा विमुक्त होती है, समझिएगा, ठीक। तो इस चीज़ को आप समझिएगा कि अवायवीय श्वसन में जब ऑक्सीजन की अनुपस्थिति रहती है तब किस चीज़ का निर्माण होता है, तो निर्माण होता है एल्कोहल का, ठीक है। तो ये सिंपल सा दो डेफिनेशन था आपका, वायवीय और अवायवीय। इसी चीज़ को हम आगे पढ़ेंगे और वहाँ पर आपको ये बताऊंगा मैं कि किस प्रकार से एक ही ग्लूकोज है उसी ग्लूकोज के तीन अलग अलग ये होते हैं, ठीक, काम होते हैं, एक वायवीय श्वसन में, एक अवायवीय श्वसन में, ठीक है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए ये देखते हैं कि ये जो रेस्पिरेशन है, ठीक, इसके क्या-क्या स्टेप है। तो सबसे पहले ध्यान रखिएगा रेस्पिरेशन के हम पढ़ लेते हैं स्टेप्स। क्या पढ़ लेते हैं स्टेप्स, ये पूछा जाता है। अगर मेंस है तो मेंस टाइप पे एग्जाम में पूछा जाता है, लेकिन आपका तो मेंस नहीं है, ऑब्जेक्टिव देना है, ठीक है। तो यहाँ ध्यान रखिएगा हम स्टेप्स के क्या कहें, प्रक्रम कहेंगे, ठीक है। हम क्या कहेंगे इसको, प्रक्रम, किन किन चरणों में, या चरण कहेंगे, बिल्कुल सही याद आ गया, चरण कहेंगे, ठीक। तो सबसे पहला चरण यही है कि सबसे पहले क्या होने वाला है, तो सबसे पहले होने वाला है ब्रीदिंग, यानी respiration involves the following steps, अर्थात श्वसन में निम्न प्रकार की, ठीक है, क्रियाएं संपादित होती हैं और वो क्रिया है सबसे पहला है ब्रीदिंग, ठीक, या जिसको हम पल्मोनरी वेंटिलेशन के कहते हैं। ध्यान रखिएगा, ब्रीदिंग या पल्मोनरी वेंटिलेशन। वेंटिलेशन का मतलब क्या हुआ? वेंटिलेशन का मतलब हुआ हवा का आवागमन। जैसे हम अपने घर में अपने कमरे में कहते हैं हमारे यहाँ का, ठीक है, वेंटिलेशन ठीक नहीं है, ठीक नहीं है कि मतलब हवा ठीक से आ जा नहीं रहा है, ठीक है। अगर हम ये कहेंगे कि वेंटिलेशन इस कमरे का बहुत अच्छा है तो इसका मतलब ये हो गया कि इस कमरे में वेंटिलेशन अर्थात हवा के आने और जाने का पर्याप्त मार्ग है, ठीक, यानी कि जैसे रोशनदान है या खिड़की है, तो वेंटिलेशन का मतलब होता है हवा का आना जाना, ठीक है। तो पहला स्टेप हो गया ब्रीदिंग, जिसको हम कहते हैं pulmonary ventilation, by which by which atmospheric air is draw in, ध्यान रखिए draw in and carbon dioxide rich rich air rich air is released out. ध्यान रखिएगा, रिच एल्वोरिक एयर, इसका मतलब क्या है, ध्यान रखिए वायु कूपिका, ये फेफड़े के अंदर का, ठीक है, जो वायु है उसका ही नाम है एल्वियोरिक, ठीक है, ध्यान रखिए एल्वियोरिक होना चाहिए या एल्वियोरल, चलो कोई दिक्कत नहीं है, एल्वियोरल एयर, ठीक है। तो जो फेफड़े के जो वायु कूपिका है, ठीक है, उसी वायु कूपिका के एयर को हम यहाँ पर, ठीक, एल्वियोरल एयर के नाम से जानते हैं और इसी को बाहर निकलने का भी प्रोसेस होता है, ठीक है। अब ध्यान रखिएगा, दूसरा है डिफ्यूजन ऑफ गैसेस। कहने का मतलब है, ठीक, अब देखिएगा, ठीक, इसके लिए आपको मैं चित्र बनाना पड़ेगा, ठीक। आगे है एक डायग्राम हमारे पास जिसके मदद से मैं आपको यहाँ पर, ठीक, बता सकता हूँ। यहाँ पर हाँ, एक्सचेंज ऑफ गैसेस है हमारे पास, ठीक है, मैं आगे बताऊंगा, एक्सचेंज ऑफ गैसेस है, ठीक, फिर भी मैं आपको यहाँ पर बता सकता हूँ, ठीक, ध्यान रखिएगा, चूंकि यहाँ पर पढ़ रहे हैं तो यहाँ पर पढ़ते समय तत्कालिक रूप से जानना बहुत जरूरी है। किडनी बन गया भाई, ये किडनी टाइप का नहीं बनता है, थोड़ा सा इस प्रकार से बनता है, ठीक है। अब देखिएगा, इसका पहला प्रोसेस में हमने क्या किया था भाई, ठीक, पहला प्रोसेस था ब्रीदिंग। ध्यान रखिएगा, ब्रीदिंग के माध्यम से हमने ऑक्सीजन जनित वायु को अंदर की ओर अंतर्ग्रहण किया, तो ये पहुंच गया यहाँ पर ऑक्सीजन, ठीक है, समझ में आया पहला स्टेप। दूसरा हो गया डिफ्यूजन ऑफ गैसेस, अर्थात ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का अक्रॉस एल्वियोलर मेम्ब्रेन। ये क्या है आगे मैं बता रहा हूँ, ठीक है, इसके अंदर किस प्रकार की संरचना है उसको मैं आगे बताऊंगा, तो आपको ये एल्वियोलर मेम्ब्रेन पता चल जाएगा और ये एल्वियोलर है क्या या एल्वोलाई जिसको कहते हैं वो है क्या, वो भी पता चल जाएगा, ठीक है। एल्वोलाई क्या होता है ये भी बता दे रहा हूँ, ठीक है, अगर चूंकि यहाँ चर्चा चल गया। जब अंदर की ओर वायु आती है तो यहाँ पर बहुत सारे, ठीक है, अलग अलग पासेस होते हैं। पासेस का मतलब जो नर्व्स होते हैं या कहें कि जो वायु के मार्ग है छोटे छोटे ब्रांचेस में फैल जाते हैं, ठीक है, और वो ब्रांचेस अंतिम रूप में छोटे छोटे गुब्बारे नुमा संरचना का बनाता है जिसको वायु कुपिका कहते हैं। ये वही वायु कुपिका है और उसी वायु कुपिका के मेम्ब्रेन में ध्यान रखिएगा गैस का एक्सचेंज होता है, जो कि कुछ मिलीमीटर, जो मिलीमीटर होता है उससे भी छोटा होता है, उसके भी तीन लेयर होते हैं, ठीक है, यानी कि ये जो वायु कुपिका, एक वायु कुपिका के तीन लेयर और तीनों लेयर मिला के कुछ मतलब मिलीमीटर से भी छोटे होते हैं, एक मिलीमीटर से भी छोटे होते हैं। तो इतनी पतली ये मेम्ब्रेन होता है और इसी मेम्ब्रेन पे हम प्रेशर डालते हैं, सिगरेट पीते हैं वो बंदे, ध्यान रखिएगा जो नशा करते हैं, ठीक है, इतना छोटा छोटा हमारे मतलब ऑर्गन्स के जो पार्ट होते हैं, ठीक है, वहाँ तक अगर इस प्रकार का एयर जाएगा तो देखिए डैमेज तो होता ही है, लेकिन बॉडी रिकवर कर लेता है जब तक ताकत है, ठीक, जब तक है जहाँ जाने जहाँ, कहने का मतलब है जब तक शरीर में, ठीक है, मतलब कहना चाहिए इस हिसाब से कहें कि जब तक शरीर में जनरेटिव ताकत ज़्यादा है तब तक समझिए झेल लेता है, ऐसा नहीं है कि नहीं झेल पाता है। समस्या तब उत्पन्न होती है, मान लीजिए अगर ग्रसित हो भी गए बीमारी से तब भी नहीं पता चलता है, अगर बीमारी से ग्रसित होने के बाद तब पता चलता है जब उसको उसका लेवल आगे बढ़ जाता है या वो बीमारी थोड़ी सी बड़ी हो जाती है जिसको हम नोटिस कर सकें, ठीक, बीमारी के प्राथमिक चरण को हम नोटिस नहीं कर पाते हैं। और आपको पता होगा कि ये जो गुटखा है, ठीक है, और ये सिगरेट है, अर्थात जो टोबैकोजेनिक, जो टोबैको जनित या कहें तंबाकू से जनित जो पदार्थ है, इससे, ठीक है, हमेशा कैंसर होने का खतरा रहता है, ठीक, कैंसर जनित खतरा होता है। तो समझो भाई, समझ समझ का खेल है, ठीक, समझदार तो सब हैं, समझदारी का कमी नहीं है, ठीक है, लेकिन एप्लीकेशन में दिक्कत है, ठीक, उस समझदारी को अप्लाई करने में। चलिए ये हो गया। और इन्हीं दोनों को ध्यान रखिएगा, ब्रीदिंग और इस डिफ्यूजन को हम एक्सटर्नल रेस्पिरेशन के नाम से जानते हैं। एक्सटर्नल मतलब बाह्य, ठीक है, बाह्य श्वसन, तो आप इसको बाह्य श्वसन कीजिए, ठीक है, बाह्य श्वसन। क्यों भाई, क्यों ऐसा कहेंगे? क्योंकि ये कोशिका में नहीं हो रहा है, ठीक है, ये हो रहा है फेफड़े में, अर्थात कोशिका के बाहर होने वाले श्वसन को हम बाह्य श्वसन कहते हैं। और जो कोशिका के अंदर एक एक सेल में जब वायु चला जाएगा और वहां पर अगर डिफ्यूजन होगा, या कहें इसी के और आगे की बात करेंगे, वहां डिफ्यूजन होगा, तब हम उसको कहेंगे इंटरनल, ठीक है, क्या, रेस्पिरेशन। अब ध्यान रखिएगा, इंटरनल का मतलब अभी यहाँ पर डिफ्यूज हुआ है ना पूरी तरीके से, ध्यान रखिएगा केवल डिफ्यूज हुआ है, ठीक, डिफ्यूज होके कहाँ चला जाएगा भाई, ब्लड में चला जाएगा। तो इस चीज़ को भी आप यहाँ नोट कर लीजिए, ठीक है। ये जो है, ठीक, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड डिफ्यूज होके कहाँ चला गया, ब्लड में। ऑक्सीजन की बात कर रहा हूँ, ब्लड में, क्योंकि ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है ये सांस के माध्यम से पहले ही बाहर निकल चुका है, ठीक है। अब देखिएगा अगला हो गया transport of gases by the blood, या जितने भी हमने ऑक्सीजन के साथ साथ और बहुत सारे गैस हैं, इन सभी चीज़ों को हमने अंतर्ग्रहण किया या अंतर मतलब अंदर की ओर लिया। अब ये जो है, ठीक है, ब्लड के माध्यम से हमारे शरीर के विभिन्न अंगों तक पहुंचते हैं और इसी प्रोसेस को हम ट्रांसपोर्टेशन के नाम से जानते हैं। अब मान लीजिए ट्रांसपोर्ट हो रहा है, अब ट्रांसपोर्ट होके सेल में पहुंच गया, अब अगला वर्क परफॉर्म करते हैं। वहां भी सेल में क्या होता है, डिफ्यूजन ऑफ ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्साइड होता है बिटवीन ब्लड एंड टिश्यू। वहां भी एक एक कोशिकाओं में, एक एक उत्तकों में ध्यान रखिएगा, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का क्या होता है, डिफ्यूजन होता है, ठीक है। यानी कार्बन डाइऑक्साइड जो कोशिका में बन रहा है, क्योंकि वहां पर ध्यान रखिएगा ऑक्सीजन की उपस्थिति में जब हमने, देखिए इससे पहले स्लाइड पढ़िए, ये जो ऑक्सीजन की उपस्थिति में ग्लूकोज का ऑक्सीकरण हो रहा है, इसमें बन रहा है कार्बन डाइऑक्साइड। ये कार्बन डाइऑक्साइड बन रहा है कोशिका में, और कोशिका में जब बन रहा है तो इसको वापस भी ले जाना है, तो वापस ले जाने के लिए, ठीक है, ध्यान रखिएगा, पुनः ये वही हीमोग्लोबिन और ऑक्सी हीमोग्लोबिन का कंसेप्ट आता है, ठीक है। तो हीमोग्लोबिन क्या करता है, ध्यान रखिएगा, फेफड़े में क्या करेगा, फेफड़े में हीमोग्लोबिन जो कि रक्त का एक घटक होता है, वो ऑक्सीजन से, ऑक्सीजन को पकड़ के, ऑक्सीजन को बाइंड, बाइंड करके क्या बना लेता है, ऑक्सी हीमोग्लोबिन बना लेता है, और वो ऑक्सी हीमोग्लोबिन ब्लड सेल्स तक पहुंचता है, ठीक है, ब्लड सेल के बोलता हूं मैं, सेल तक पहुंचता है और उस ब्लड के माध्यम से और उस सेल में जाके रिलीज कर देता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है, यानी कि ऑक्सीजन को रिलीज कर देगा सेल में और खुद हीमोग्लोबिन जो है फिर बाद में अटैच कर लेता है कार्बन डाइऑक्साइड को, ठीक है, और उस कार्बन डाइऑक्साइड को पुनः लेके फेफड़े में जाता है, फेफड़े में जाके फिर एक्सचेंज कर देता है। तो दो कंसेप्ट याद रखिएगा, ऑक्सी हीमोग्लोबिन और आपका, ठीक है, कार्बो, आपका कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन, तो दोनों चीज है। और दोनों में ये एक बार ये भी पूछा था कि ऑक्सी हीमोग्लोबिन और आपका कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन में स्थायी कौन है, तो स्थायी कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन है, ध्यान रखिएगा। ऑक्सी हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन के साथ हीमोग्लोबिन आता है और सेल में जाएगा तुरंत वो छूट जाता है, ठीक है, यानी उसका विलगन आसानी से हो जाता है, यानी वो एक दूसरे से आसानी से अलग हो जाते हैं। लेकिन जब कार्बन डाइऑक्साइड हीमोग्लोबिन से मिलता है, ठीक है, तो ऐसा थोड़ा बॉन्ड बना लेते हैं कि थोड़ा सा मुश्किल होता है अलग होने में, थोड़ा चिपक जाता है ये मैग्नेट के टाइप का। तो ध्यान रखिएगा, ऑक्सी हीमोग्लोबिन के अपेक्षा कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन स्थायी तत्व है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और अगला स्टेप देख लेते हैं, ठीक। यूटिलाइजेशन ऑफ ऑक्सीजन, ऑक्सीजन तो सेल में पहुंच चुका, अब उसी का सेल जो है इसका यूटिलाइज करेगा। कैसे यूटिलाइज करेगा भाई? Utilization of oxygen by the cells, ठीक, for catabolic reaction and resultant release of carbon dioxide and energy. Energy, ठीक है, एनर्जी भी तो रिलीज हो रहा है ना, ठीक, एंड एनर्जी, इसी एनर्जी के लिए हम तो ये सारी चीज़ें कर रहे हैं, नहीं तो ज़रूरत क्या था सारी चीज़ों को करने के लिए, ठीक। चूँकि ये जो वर्क परफॉर्म हो रहा है एक सेल के अंदर, इसलिए हम इसको सेलुलर रेस्पिरेशन कहेंगे, क्योंकि ये जितने भी प्रक्रिया जो है ये प्रक्रिया हो रहा है कोशिका के अंदर, इसलिए इसको हम कोशिकीय श्वसन के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से जानते हैं इसको हम? कोशिकीय श्वसन, कोशिकीय श्वसन, ध्यान रखिएगा इस चीज़ को, लास्ट वाला लाइन है। तो इस प्रकार आप ये जो पांच स्टेप है, इस पांचों स्टेप के माध्यम से आप समझ चुके होंगे कि किस प्रकार फेफड़े के माध्यम से वायु जो है या ऑक्सीजन जो है एक कोशिका तक पहुंचता है और उस कोशिका में उसका ऑक्सीडेशन होता है, यानी वो ऑक्सीजन जो है फूड पार्टिकल को ऑक्सीडाइज करके एनर्जी रिलीज करता है और उसी प्रोसेस में कार्बन डाइऑक्साइड बनता है, फिर हीमोग्लोबिन उसको पकड़ के बाहर निकाल देता है, ठीक है। तो ब्लड का काम, ब्लड में जो हीमोग्लोबिन है वो बेसिक रूप से, ठीक है, काम करता है ट्रांसपोर्टेशन करने का, ठीक है, यानी ऑक्सीजन को पकड़ के लाके फिर रख दिया सेल में, सेल का जो कार्बन डाइऑक्साइड उसको पकड़ के फिर फेफड़े में लाके रख दिया, फेफड़े से फिर वो बाहर चला जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए उसी एक परफो आपके आ, काम को, उसको हम देख लेते हैं कि ये किस किस प्रकार से कार्य करता है। तो सबसे पहले भाई हम ग्लूकोज पकड़ लेते हैं। ग्लूकोज क्या होता है? छः कार्बन युक्त होता है, ये तो सबको पता होगा, नहीं पता होगा वो भी जान लें। ग्लूकोज, ग्लूकोज ध्यान रखिएगा, ग्लूकोज जो ये छः कार्बन युक्त मॉलिक्यूल है। अब छः कार्बन कैसे है भाई? क्यों? क्योंकि ये C six H twelve O six से मिलके बना होता है, जिसमें छः कार्बन, बारह हाइड्रोजन और छः ऑक्सीजन के अणु होते हैं। ठीक है, आया समझ में? अब ध्यान रखिएगा, ठीक, ये जो प्रोसेस है, ठीक है, आपको पता है, पता तो है कि रेस्पिरेशन जो है ये परफॉर्म होता है साइटोप्लाज्म में। ठीक है, ध्यान रखिएगा, कोशिका के साइटोप्लाज्म में। साइटोप्लाज्म का मतलब होता है कोशिका द्रव्य। ठीक है, क्या होता है भाई? कोशिका द्रव्य। साइटो मतलब कोशिका, प्लाज्म मतलब द्रव्य। तो ध्यान रखिएगा, कोशिका द्रव्य में ये कार्य संपादित होता है। और कोशिका द्रव्य में कौन बैठा है भाई ये काम को करने के लिए? ठेका कौन लेके रखा है? लेके रखा है माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया। तो माइटोकॉन्ड्रिया में एक्चुअल में ये चीजें होती है। और ये माइटोकॉन्ड्रिया कहाँ है? कोशिका के साइटोप्लाज्म अर्थात कोशिका द्रव्य में है। तो सबसे पहली बात, जैसे ही ये फूड मतलब ये ऑक्सीजन वहां पहुंचता है, ये क्या करता है महोदय? ठीक है, ध्यान रखिएगा, ये क्या करता है? ठीक, भोजन है, मतलब ऑक्सीजन करेगा वो बाद में, पहले भोजन जो है, ठीक है, आपके कहना चाहिए, ठीक, आपके पायरुवेट में बदल जाता है। ठीक, कई सारे पायरुवेट, केवल एक पायरुवेट की बात नहीं कर रहे हैं ना, कई सारे पायरुवेट में बदल जाता है। क्योंकि देखिएगा, हम यहाँ पर भले यहाँ पर एक ग्लूकोज की बात कर रहे हैं, तो ग्लूकोज सबसे पहले किस में बदलता है ये आपसे पूछेगा, तो पायरुवेट में बदलता है। ठीक है, और पायरुवेट क्या है? ये तीन कार्बन युक्त मॉलिक्यूल है। साथ ही साथ यहाँ पर भी एनर्जी रिलीज होती है, लेकिन उतनी मात्रा में एनर्जी रिलीज नहीं होती है जितनी हमको रिक्वायर होती है। तो अब बन गया पायरुवेट। अब इसी का खेल है भाई, समझिएगा इसको, पायरुवेट। ये जो पायरुवेट है, अब ये पायरुवेट जो है तीन अलग-अलग प्रोसेस के माध्यम से टूटने वाला है। ठीक है, किसके माध्यम से? तीन अलग-अलग प्रोसेस के माध्यम से टूटने वाला है। ठीक है, कैसे टूटता है उसका चर्चा कर लेते हैं। तो सबसे पहला प्रोसेस हम देख लेते हैं। ठीक है, जब एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन हो, अर्थात जब ऑक्सीजन की अनुपस्थिति हो। ठीक है, पहला स्टेप हम पढ़ लेते हैं, जब ऑक्सीजन नहीं होता है तब ये कैसे टूटता है। चलिए, ऑक्सीजन नहीं है लेकिन क्या है भाई, हमने यीस्ट, ईस्ट की बात कर ली है, ईस्ट है यानी जब कोई भी भोज्य पदार्थ है लेकिन ऑक्सीजन के अनुपस्थिति भी इस काम को करेंगे और किसके साथ करेंगे, यीस्ट के साथ। ठीक है, तब क्या प्रोडक्ट बनता है? तब बनता है भाई एथेनॉल। समझिएगा इस चीज़ को, आराम से समझना है इस चीज़ को, क्योंकि चूंकि ये हमारा पेड क्लास है, पेड क्लास में जा रहा है, आप लोग इसको आराम से देख रहे हैं एप्लीकेशन में। ठीक है, तो पढ़िए इसको आराम से। तो सबसे पहला प्रोडक्ट बनता है इथेनॉल, ठीक है, जो कि अल्कोहल का ही बाई प्रोडक्ट है, अल्कोहल का ही टाइप है, ध्यान रखिएगा। फिर बनता है कार्बन डाइऑक्साइड, फिर बनता है आपका एनर्जी। ठीक, अब इस एनर्जी को भी हम यहाँ रिलीज कर लेंगे, लेकिन यहाँ पर लगभग दो एटीपी एनर्जी बनती है, ध्यान रखिएगा। कितना एटीपी बनता है? ठीक है, तो यहाँ पर दो एटीपी, टू एटीपी एनर्जी रिलीज होती है।
कितना है एटीपी? टू एटीपी। समझ में आया? अब मैं आपको ये भी बता दूं कि ये जो प्रोसेस है इसको आप कहाँ देखे होंगे, तो ये दो चीज़ों में आपने देखा होगा। पहला चीज़ हो गया जब आप ब्रेड बनाते हो, क्या बनाते हो? ब्रेड। और दूसरा हो गया जब आप एल्कोहल बनाते हो, समझिएगा इस चीज़ को, जब एल्कोहल बनाते हो तब आप जो है इन चीज़ों का, ठीक है, प्रयोग करते हो और इसी प्रोसेस को हम फर्मेंटेशन के नाम से भी जानते हैं। फर्मेंटेशन हिंदी में कहेंगे तो किण्वन कहेंगे, किण्वन। तो समझिए भाई, जब किसी भी ग्लूकोज के अणु को, ठीक है, जब ऑक्सीजन के अनुपस्थिति में आप उसको, ठीक है, प्रोसेस करेंगे तो उसी प्रोसेस को हम फिर आपका फर्मेंटेशन या किण्वन कहते हैं, ठीक है। और इसके मदद से, इसके बाय प्रोडक्ट के रूप में इथेनॉल बनता है, कार्बन डाइऑक्साइड बनता है और एनर्जी रिलीज होता है। अब देखिएगा भाई, ये जो एल्कोहल बन रहा है ये इथेनॉल का ही एक रूप है, ठीक है, एल्कोहल बन रहा है ना, ठीक है। तो एल्कोहल बनने के प्रोसेस में भी कौन सा प्रोसेस किया जाता है, कौन सा काम किया जाता है, किण्वन का किया जाता है। ब्रेड क्या है, ध्यान रखिएगा, ब्रेड में भी हम इसी प्रकार जब यीस्ट डाल देते हैं इस ब्रेड में, ठीक है, या डव में, डव मतलब आटे का जो गुदा हुआ पार्ट है उसको डव कहते हैं, डव पाउडर नहीं, डो, डो कहते हैं। तो उस डो से जब हम उसको बेक करते हैं तो ध्यान रखिएगा क्या रिलीज होता है भाई, कार्बन डाइऑक्साइड। और ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो जो है उस डो से बाहर निकलता है। और इसी के मदद से आप ध्यान रखेंगे कि अगर मान लो ये साइज है ब्रेड का, ठीक, जिसको हमने अंदर डाला है ओवन में, जब बाहर निकलता है तो ब्रेड जो है फूला होता है और स्पंजी होता है उसके अंदर में, ठीक है। एक्चुअली में ध्यान रखिएगा, ठीक है, जब कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होता है तो कार्बन डाइऑक्साइड जो है जिन माध्यम से जाता है, ठीक है, तो वो पूरा स्पोर्स का निर्माण कर देता है, छिद्र का निर्माण कर देता है, ठीक है, और वही उसी कारण से हमारा जो ब्रेड है वो स्पंजी होता है। तो सिंपल सा कंसेप्ट है, ठीक, ब्रेड का स्पंजी होने में इस कार्बन डाइऑक्साइड का पूरा हाथ है, ठीक है, और ध्यान रखिएगा इसी के मदद से एल्कोहल का भी निर्माण किया जाता है। तो ये हो गया हमारा पहला प्रोसेस, पहला स्टेप। अब हम देख लेते हैं कि अब जो है दूसरा स्टेप क्या है, लैक ऑफ का ऑक्सीजन, यानी कि दूसरे स्टेप में या दूसरे प्रोसेस की बात कर रहा हूँ, ये अलग प्रोसेस है ना, ये स्टेप नहीं है, ये एक अलग प्रोसेस है, ठीक है। जब भोजन के यानी जब ग्लूकोज को हम लैक ऑफ ऑक्सीजन अर्थात ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में क्या करेंगे, ठीक है, प्रोसेस करेंगे, तब क्या होता है, ठीक, ध्यान रखिएगा यहाँ, यहाँ भी एब्सेंस था लेकिन यीस्ट की उपस्थिति थी, यहाँ लैक ऑफ ऑक्सीजन है, ठीक है, और हम बात कर रहे हैं मसल सेल की, तो ह्यूमन मसल्स में ये प्रोसेस को देख रहे हैं। तो इसका मतलब आप ये समझिए, लैक ऑफ ऑक्सीजन का मतलब होता है ऑक्सीजन की अनुपस्थिति नहीं होता है, ये पहला हो गया ऑक्सीजन की अनुपस्थिति, ठीक है। लैक ऑफ ऑक्सीजन का मतलब होता है ऑक्सीजन की कमी या पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन नहीं होना, या ये कहें कि ऑक्सीजन की अपर्याप्तता में भी, ठीक है, क्या करना, ठीक, भोजन को, ठीक है, तोड़ना। अब ये कैसे तोड़ता है, जब पर्याप्त मात्रा में भोजन नहीं रहता है, ठीक, ध्यान रखिए, सॉरी, जब पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन नहीं रहता है और उस स्थिति में अगर आप क्या करें, ऑक्सीडेशन का प्रोसेस करेंगे तो प्रोडक्ट बनता है लैक्टिक एसिड। ध्यान रखिएगा, तो एक विशेष प्रोडक्ट बनता है लैक्टिक एसिड। क्या बनता है भाई, लैक्टिक एसिड बनता है, साथ ही साथ एनर्जी रिलीज होता है। ध्यान रखिएगा, लैक्टिक एसिड बनता है।
लैक्टिक एसिड, लैक्टिक एसिड, और साथ ही साथ एक विशेष प्रकार का, मतलब विशेष बोलता हूँ, एनर्जी भी रिलीज होता है। विशेष तो नहीं, विशेष तो है ठीक है, लेकिन विशेष चीज आपका ये ध्यान देना है कि ये लैक्टिक एसिड बनता है। अब हम बात कर रहे हैं किस चीज़ का, तो हम बात कर रहे हैं ह्यूमन मसल्स का। This work is performed in human muscles. तो आप ध्यान रखिएगा, ये मानव का जो कोशिका है या मानव की जो मांसपेशियां हैं, ध्यान रखिएगा मसल्स वही कहेंगे ना, मांसपेशी, हाँ मांसपेशी, तो ये मानव के मांसपेशी में परफॉर्म हो रहा है। कैसे हो रहा है वो भी बता दे रहा हूँ। जैसे अब आप जब आपको पता है कि आपके पूरे सेल्स में एक निश्चित मात्रा में ऑक्सीजन की सप्लाई हो रही है, ठीक है, और जब आप दौड़ते हो या हम जब दौड़ते हैं तो आप ध्यान रखना आपके जांघों में, आपके पैर में, ठीक है, जिस भी पार्ट में आप ज़्यादा वर्क परफॉर्म करोगे या हाँ डिप्स मार रहे हो तब, या आप मान लो आप वो कोई बहुत ज़्यादा भारी वजन उठा रहे हो बार बार अपने हाथों में, तो आपको देखोगे आपके मांसपेशियों में दर्द उत्पन्न होता है। वो दर्द इसलिए उत्पन्न होता है कि जब आप ऑक्सीजन, मत देखिएगा, एक तो नियमित सप्लाई है, ठीक है, और नियमित सप्लाई के मदद से, ठीक है, जो आपका ऑक्सीडेशन होना चाहिए तो वो भाई होगा ये नीचे वाला, ठीक है, लेकिन जब ऑक्सीजन की सही मात्रा में सप्लाई नहीं होता है तो क्या निर्माण होता है, लैक्टिक एसिड का निर्माण होता है। और ये जो लैक्टिक एसिड, इसी के कारण, ठीक है, आपके जो पैर में या जो मांसपेशियों में जो दर्द होता है इसी के कारण उत्पन्न होता है। तो ये बता दूं, इसी लैक्टिक एसिड के निर्माण के कारण जो मांसपेशियां होती है वो जकड़ जाती है, ठीक है, और वहां पर दर्द उत्पन्न होता है जकड़न के कारण, ठीक है। लेकिन ध्यान रखिएगा, जब हम कुछ देर आराम करते हैं, रिलैक्स करते हैं, तो हमारा फिर ऑक्सीजन जो है वो पर्याप्त मात्रा में वहाँ पहुँचता है और ये लैक्टिक एसिड फिर वो जो ऑक्सीजन की उपस्थिति के कारण ये फिर हट जाता है, यानी कि अब दर्द जो है लगभग समाप्त हो जाता है, या कुछ मतलब रहेगा लेकिन ठीक है, अब दर्द नहीं, मतलब तुलनात्मक रूप से थोड़ा सा, ठीक है, रिलैक्स मिलता है आपको। तो क्यों? क्योंकि ध्यान रखिए लैक्टिक, लैक्टिक एसिड के जमाव के कारण ये दर्द होता है एक्चुअली में, जमाव, ठीक, ऑक्सीजन नहीं था, जब ऑक्सीजन फिर से पहुंचता है तो ये जमाव जो है समाप्त तो हो जाता है और ये दर्द भी कम हो जाता है। ये होता है मानव के मांसपेशियों में जब कोई हम एथलेटिक वर्क परफॉर्म करते हैं तब की बात है। तीसरा केस क्या है, प्रेजेंस ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया। ध्यान रखिएगा, presence of oxygen in mitochondria, ठीक है। अब समझिएगा, इसी एकमात्र ये ऐसा स्टेप है, ठीक है, जिसमें कंप्लीट ब्रेकडाउन होता है फूड का। समझिएगा, कंप्लीट ब्रेकडाउन अर्थात पूर्ण रूप से ऑक्सीकरण। क्या बोलूं मैं इसको, पूर्ण ऑक्सीकरण, पूर्ण ऑक्सीकरण, पूर्ण ऑक्सीकरण आया समझ में? तो ये तीसरा जो केस है यही सबसे इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? यहाँ तो दो एटीपी निकल रहा है भाई, यहाँ भी दो एटीपी निकल रहा है, ध्यान रखिएगा दोनों वाले में, ऊपर वाले दोनों में दो दो एटीपी एनर्जी रिलीज होता है। एटीपी का मतलब होता है एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट, और लास्ट में ये जो एटीपी है ये भी टूट जाता है तो एनर्जी जो है अपने मूल रूप में आपको प्राप्त हो जाती है। तो एनर्जी का सबसे सरल रूप एटीपी है। एटीपी से नीचे गया तो यानी वो एनर्जी के रूप में तुरंत कन्वर्ट हो जाता है। तो कंप्लीट फूड मतलब आ, कोई भी फूड पार्टिकल का ब्रेकडाउन होता है कहाँ, ठीक है, तो माइटोकॉन्ड्रिया में। और माइटोकॉन्ड्रिया में प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन ऑक्सीडेशन होता है, और इस प्रोसेस में कार्बन डाइऑक्साइड बनता है, जल बनता है और एनर्जी बनता है। शुरू में हम इस चीज़ की चर्चा कर चुके हैं। अब आ जाती है यहाँ पर क्वेश्चन कि एनर्जी की मात्रा क्या रहती है, यही रहता है 36 एटीपी। ध्यान रखिएगा, ठीक, 36 एटीपी उसमें बन रहा है दो दो एटीपी, किसमें भाई, जब एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन है, जब लैक ऑफ ऑक्सीजन है। लेकिन जब प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन है तो ऑक्सीजन क्या करता है, फूड के अधिकतर पार्ट को क्या करता है, ऑक्सीडाइज कर देता है, ठीक है, और हमको ज़्यादा मात्रा में एनर्जी मिल रही है। देखिए कितना भारी अंतर है, ठीक है, आपके 34 कैलोरी का अंतर है, तो 36 आप कैलोरी बोलता हूँ, 36 एटीपी यहाँ पर हमको प्राप्त हो रहा है, ठीक है। अंतर कितना हो जाएगा भाई, अंतर हो जाएगा 34 एटीपी का अंतर हो जाएगा। चलिए, तो यहाँ से आप समझ सकते हैं, हमने एक छोटा सा एक फ्लो चार्ट के मदद से आपको तीन स्टेप को यहाँ पर बताने का प्रयास किया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, और आगे बढ़ते हैं हम ये देख लेते हैं कि विभिन्न जीवों में, ठीक, डिफरेंट टाइप्स ऑफ जो ऑर्गेनिज्म होते हैं उनमें किन किन प्रकार का respiratory ऑर्गन पाया जाता है, ठीक है। तो सबसे पहला हमारा एग्जाम्पल है हमारे पास एमीबा का। तो एमीबा को तो आप जान ही रहे हैं, जब से आप बायोलॉजी पढ़ रहे हैं एमीबा आ ही रहा है घूम फिर के। एमीबा क्या करता है, ऑक्सीजन को अपने सतह से ही, ठीक है, अवशोषित कर लेता है, और सतह से ही अवशोषित करने के बाद ध्यान रखिएगा अंदर में जो भी काम हो रहा है वो काम के बाद फिर सतह से अगर कार्बन डाइऑक्साइड बन रहा है अंदर में तो उसको फिर डिफ्यूज कर देता है। तो सतह से ध्यान रखिएगा, ठीक है, क्या करता है, ये ऑक्सीजन ले लिया इस प्रकार से और सतह से ही अंदर कर लिया, अंदर में कार्बन डाइऑक्साइड जो बना उसको तुरंत सतह से बाहर कर लिया। तो इसमें कोई विशेष रूप से कोई विशेष अंग नहीं पाया जाता है। लेकिन आ जाओ मछलियों में, मछलियों में आप देखे होंगे तो मछलियों में गिल्स पाया जाता है। क्या पाया जाता है, गिल्स, ठीक है। ये मछली है और इस मछली में क्या पाया जाएगा भाई, गिल्स पाया जाएगा, ठीक है। ध्यान रखिए इसको, यहाँ पर है गिल्स, ठीक है। और इसी गिल्स के मदद से वो क्या करते हैं, पानी के अंदर, पानी में उपस्थित ऑक्सीजन को इंटेक कर लेते हैं, ठीक है। स्पेशल क्वालिटी है ना फिश का, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा मछली जो है अपनी गिल्स की मदद से पानी में, पानी के अंदर, पानी में उपस्थित ऑक्सीजन को ले लेते हैं, ठीक है, और उसकी मदद से ये जीवित होते हैं। तो गिल्स आ जाएगा यहाँ पर, ध्यान रखिएगा, यहाँ पर स्पेशल ऑर्गन है गिल्स, ठीक है।
आ जाइए, ये है अर्थवॉर्म। अर्थवॉर्म भी अपने स्किन की मदद से क्या करता है, डिफ्यूज करता है। लेकिन अगला जो चौथा एग्जाम्पल है, जो ह्यूमन लाइक एग्जाम्पल है, ध्यान रखिएगा, मेढक। ये जो मेढक है, ठीक है, इसके में देखो स्पेशल रूप से नोस्ट्रिल पाया है, यानी नाक, ठीक है, माउथ कैविटी पाया जा रहा है, लंग्स पाया जा रहा है। तो दो विशेष चीज हो गया, नोस्ट्रिल तो ठीक है, लंग्स अर्थात फेफड़े, फेफड़े की मदद से मेढक जो है क्या कर रहा है, ये ऑक्सीजन को ले रहा है, और फेफड़े ही फिर क्या करेंगे, अंदर पहुंचाएंगे, यानी ह्यूमन respiratory system के समान, ठीक है, मेढक के पास भी क्या है, फेफड़े हैं, और मेढक के साथ साथ, ठीक है, ह्यूमन में भी फेफड़े पाया जाता है, और दोनों को एग्जाम्पल को आप एक साथ समझिएगा। तो ये हो गए, ठीक है, डिफरेंट टाइप्स ऑफ जो ऑर्गेनिज्म में, ठीक है, पाया जाने वाला respiratory ऑर्गन। अब हमारे पीछे में जो स्लाइड में दिख रहा है, ये है हमारा, ठीक, ह्यूमंस में पाए जाने वाला respiratory ऑर्गन। तो आपको पता है कि ह्यूमंस पे पाए जाने वाले respiratory ऑर्गन को हम किस नाम से जानते हैं, लंग्स के नाम से जानते हैं, फेफड़े के नाम से जानते हैं। ये हो गया फेफड़ा, ठीक है। चलिए, ये फेफड़ा आपको पता होना चाहिए, फेफड़े का ये जो साइज है एक बराबर नहीं है, एक जो है थोड़ा सा ऊपर नीचे भी होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, अप एंड डाउन भी होता है और साइज भी थोड़ा सा अंतर भी रहता है, ठीक है। चलिए अब समझिएगा, ये फेफड़े ही वह जगह है जहां पर ऑक्सीजन मतलब गैसों का एक्सचेंज होता है। ऑक्सीजन आया, ये रक्तों में चला जाएगा, ठीक है, और जो रक्त से कार्बन डाइऑक्साइड आएगा वो वापस डिफ्यूज होकर सांस के माध्यम से चला जाएगा। तो फिर मैं ध्यान रखिएगा, ठीक है, आपको स्टार्टिंग से बताता हूँ, ठीक है। चलिए यहाँ एपिग्लोटिस से चालू किया, यहीं से हम भी चालू करते हैं, आप भी ध्यान रखिएगा। एपिग्लोटिस, ठीक है, मैं एक ड्रॉ करूंगा इसके बाद एक और डायग्राम, ठीक है, एक स्टेप ज़्यादा है, मुझको एक ड्रॉ करना पड़ेगा, यहाँ पर कर ही लेते हैं, आप भी डायग्राम ड्रॉ करिए तब ये ज़्यादा और अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। हमारे और आपके द्वारा बनाए गए डायग्राम जो है थोड़ा आसानी से समझ में आएगा। चलिए हम पढ़ते हैं और बनाते हैं, पहले नाक बनाते हैं व्यक्ति का, ये ठीक है, ये नासा छिद्र है, ठीक, ये उसका सामने और ये उसका माउथ कैविटी है, ये उसका मुंह है, ठीक, यहाँ तक तो बन गया। अब आ जाइए आगे की ओर, ये जो माउथ कैविटी है अंदर की ओर आएंगे तो इस प्रकार से एक चेम्बर मिलेगा हमको, ठीक, आप भी इस प्रकार का चेम्बर बना लीजिए, ये चेम्बर नाक का भी बना लेते हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा, नाक का कुछ चेम्बर इस प्रकार से बना लेते हैं, ठीक, ये वाला चेम्बर, ये जो व्हाइट कलर में हमने डैश डैश किया है, ये वाली चेम्बर, ठीक है। अब ये यहाँ पर मिला लेते हैं। अब देखिएगा ये नॉस्ट्रिल हो गया, नॉस्ट्रिल हिंदी में कहेंगे नासा छिद्र, नासा छिद्र, ठीक है। उसके बाद ये जो नाक के अंदर गया है, ध्यान रखिएगा, ये है आपका, ठीक है, नासा, ठीक है, क्या कहना चाहिए इंग्लिश में कहेंगे नेजल कैविटी, नेजल कैविटी, यानी नासा गुहा। ध्यान रखिएगा, नाम थोड़ा खतरनाक हो जाता है ना, इसलिए इंग्लिश में ज़्यादा, ठीक है, तवज्जो दीजिएगा। नासा गुहा, नासा गुहा, ठीक है। अब मान लीजिए आप यहाँ से अब सांस ले रहे हो, ठीक है, आप यहाँ से इस मदद से इस प्रकार से सांस ले रहे हो, ठीक है, थोड़ी देर के लिए यहाँ पर जाएगा वायु, उसके बाद इस मार्ग से आएगा, यहाँ से ध्यान रखिएगा, ठीक, इस मार्ग से नीचे आएगा। लेकिन ठीक, यहाँ पर आपका मुख है, ध्यान रखिए, बकल कैविटी है, ये मुख गुहा है, ध्यान रखिएगा, ये क्या है, मुख, दिखाई तो दे रहा होगा ये। अब ध्यान रखिएगा, मुख से आता है भोजन, मुख से आता है भोजन, यानी कि हम ये देखें कि भोजन, ठीक है, और आपका सांस, इन दोनों का मार्ग आगे जाके एक हो जाता है। ये देखिए भाई, यहाँ पर ये, ये कॉमन पैसेज हो गया यहाँ तक, ठीक है। अब समझिएगा, ये जो कॉमन पैसेज है, ठीक, इसका नामकरण आपसे बार बार पूछा जाता है, ठीक है, और इसी नामकरण को हम किस नाम से जानते हैं, इसको हम कहते हैं फेरेंक्स कहते हैं, P H Y R N X, ठीक, इसी को हिंदी में कहेंगे ग्रास नली, ध्यान रखिएगा, फेरेंक्स कहेंगे ग्रास नली, ठीक है, आया समझ में। यानी कि हमने नाक से सांस लिया, ठीक है, नेजल कैविटी में कुछ समय तक रहा और यहाँ आ जा रहा फेरेंक्स में, यानी ग्रास नली में, ठीक, ग्रास नली जो भोजन का भी एक कॉमन पैसेज है। अब आगे की ओर बढ़िए, जब आगे की ओर बढ़ेंगे तो ध्यान रखिएगा, एक इस प्रकार से पाइप नीचे चला जाएगा और एक जो है इस तरह से जाएगा, दो लाइन, ठीक, यहाँ पर एक छिद्र रहेगा और यहाँ पर एक छिद्र, तो दो छिद्र आपको दिखाई देंगे, ठीक है, आपको दिखाई दे रहा है कि नहीं दे रहा है, या बड़ा कर दूं इस सेट को, इस सेट को बड़ा कर देता हूं फिर अगर नहीं दिखाई दे रहा है तो जगह पे, ठीक है, चलिए, ठीक है। अब ध्यान रखिएगा, ये जो है कॉमन पैसेज है, जैसे कि अभी हमने बताया था कि ये जो मार्ग है, ठीक है, ये कॉमन है। अब आप यहाँ समझिए क्या समझना है, ठीक, एक चीज़ को मैं डिलीट करता हूँ, ये वाली चीज़ को, सॉरी सॉरी गलत रबड़ उठ गया, आप चले जाइए, थोड़ा जगह चाहिए हमको। अब ध्यान रखना भाई, ठीक, यहाँ पर दो अलग अलग मार्ग बनते हैं। एक मार्ग वो होता है जो भोजन के लिए, तो ये जो आपको दिख रहा है ये भोजन का मार्ग है, ठीक है, भोजन, और इसी को इसोफेगस के भी नाम से जानते हैं, यानी यह हमारा आहार नाल है, आहार नाल, इसोफेगल, ठीक, ध्यान रखिएगा, या इसोफेगस, इसके मदद से भोजन नीचे की ओर जाएगा इस प्रकार से, ठीक है। दूसरा मार्ग हो गया ये, इसको हम कहते हैं ट्रेकिया, क्या कहते हैं, ट्रेकिया, ध्यान रखिएगा, ट्रेकिया। अब इसी ट्रेकिया के मदद से क्या होता है, सांस जाता है, ट्रेकिया के अंदर से हमारा क्या जाएगा, सांस जाएगा। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, ट्रेकिया के मदद से क्या जाता है, सांस जाता है, ठीक है। और इसको हम लोग लेरिंक्स के नाम से जानते हैं, इसके जस्ट ऊपर ये, ठीक है, क्या कहेंगे हम, लेरिंक्स कहेंगे, ठीक है। नामकरण में थोड़ा सा, ठीक, एक मिनट, यहां पर है, ध्यान रखिएगा पहले आएगा, ठीक, लेरिंक्स, ठीक, एक्स, ये, ठीक, इसको हम कहते हैं कंठ, ध्यान रखिएगा कंठ द्वार, कंठ क्या कहेंगे, कंठ द्वार भी कहेंगे। और इसी लेरिंक्स के पास, ध्यान रखिएगा, इसी कंठ द्वार के पास एक चीज पाया जाता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, जिसको हम वोकल बॉक्स कहते हैं या वॉइस बॉक्स, वॉइस बॉक्स, जहां हमारी जो आवाज़ निकलती है ये कहां से निकलती है ये भी बता दे रहा हूं, ठीक है। यहां पर जब आएंगे तो ये गर्दन के जस्ट जिसमें से वायु जाता है यहीं पर आपका, ठीक है, एक आपका चेम्बर है, ठीक है, और इसी चैम्बर को हम किस नाम से जानते हैं, लेरिंक्स, ठीक, यानी लेरिंक्स के नाम से जानते हैं, और इसी को हम वॉइस बॉक्स के भी नाम से जानते हैं, क्योंकि यहीं से, ठीक, आवाज़ निकलता है। ध्यान रखिएगा, वॉइस बॉक्स से ही आवाज़ आती है, ठीक है। अब आपको मैं बता दूं, यहाँ पर यार दो मार्ग हो गया, सांस के यानी हवा जाने का और भोजन जाने का। कभी कभी क्या होता है, गलती से अगर मान लो कि भोजन जो है इस वाले एरिया में आ जाए, सांस वाले में, ठीक है, यानी कि कहाँ पर, ठीक, मैं आपको बता दे रहा हूँ, ये वाली मार्ग में, ये ये मार्ग में अगर आप अंदर की ओर जाएंगे तो क्या मिलेगा आपको, यहाँ पर इस प्रकार से यहाँ पर फेफड़ा आपको मिलेगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा, यहाँ पर आपको इस प्रकार से फेफड़ा मिलेगा। लेकिन इस मार्ग में आप आओगे तो इस प्रकार से पेट मिलेगा अंदर में, ध्यान रखिएगा। मैं इसको भी बना देता हूँ भाई, इसको भी क्यों छोड़ूं। अगर हम इस मार्ग से आएंगे इस टाइप से तो अंदर में इस प्रकार से हमारा उदर मिलने वाला है, पेट मिलने वाला है। अब समझिए कि अगर भोजन गलती से यहाँ आ जाए तो क्या होगा, तो ये गलती जो बनाने वाले नहीं की है, जिसने भी इस बॉडी को बनाया है, ठीक है, तो ध्यान रखिए यहाँ पर एक, ठीक है, स्पेशल आपका, ठीक है, बटन दिया है, ठीक है। मैं इन दोनों स्पोर्ट्स का नाम बता देता हूँ, ठीक है। इसको भोजन जो जिस मार्ग से जाता है इसको गलेट कहते हैं, क्या कहते हैं, गलेट, ध्यान रखिएगा। भोजन जिस मार्ग से नीचे की ओर जाता है, ध्यान रखिएगा, उसको हम क्या कहते हैं, गलेट कहते हैं। लेकिन जिस मार्ग से, ठीक है, वायु जाता है इसको ग्लोटिस कहते हैं भाई, ग्लोटिस, इस चीज को भी जानिए, ठीक है। भोजन जिस मार्ग से नीचे जाता है उसको हम गलेट कहते हैं, और जिस मार्ग से वायु जाता है उसको ग्लोटिस कहते हैं। इस ग्लोटिस के ऊपर मैंने आपका ढक्कन नुमा संरचना बनाया, इसी को एपिग्लोटिस कहते हैं, एपिग्लोटिस। और इसी भी एपिग्लोटिस के कारण क्या होता है, जब आप भोजन आप खाते हो तो भोजन नीचे जाता है, ये क्या ढक्कन की तरह इसको दबा देता है, यानी दब जाता है यहाँ पर इस प्रकार से, और भोजन नीचे की ओर जाता है। लेकिन कभी-कभी मान लो गलती से भी एक छोटा सा फूड पार्टिकल इस तरफ आता है तो जोर से फेफड़ा क्या करता है, हवा को इस प्रकार दबाता है और फूड पार्टिकल बाहर, यानी हिचकी आती है, ठीक है। हिचकी इसलिए आती है जब जो है इस प्रकार से आपका भोजन का पार्टिकल इस ओर आने का प्रयास करता है, या कोई भी पार्टिकल आपके इसी में एपिग्लोटिस में चिपक जाए तब आपको हिचकी आएगी। इसलिए आप जब पानी पीते हो तो क्या होता है, हिचकी समाप्त हो जाती है। क्यों होती है? क्योंकि इसी एपिग्लोटिस के ऊपर में जो चिपका हुआ चीज़ है वो अंदर की ओर चला जाता है, पेट की ओर, ध्यान रखिएगा। इसलिए पानी पीने के बाद क्या होता है, हिचकी आता है। अब देखिए भाई दो चीज़ें हैं, मान लीजिए हम खाना खा रहे हैं, खाना खाने समय क्या खुलने वाला है, ठीक है, ये वाला ये वाला मार्ग रहेगा, लेकिन साथ ही साथ सांस भी ले रहे हैं तो सांस के साथ भी तुरंत जैसे हम हवा लेंगे तो ये खुलेगा हवा के जाने के लिए, यानी एक साथ दोनों काम हो रहा है। इसलिए ये कहा जाता है कि खाने खाना खाते समय क्या नहीं करना चाहिए, ज़्यादा बातें नहीं करना चाहिए, ठीक है, क्योंकि बात भी कर रहे हैं तो वही वॉइस, आपका वोकल क्वालिटी तो यहाँ पर है, वो आपका वॉइस बॉक्स, ठीक है। तो हमारा आदत ही है, ह्यूमन्स ने ऐसा बना लिया है कि खाना खाते खाते भी बात कर रहे हैं, यानी कि इस प्रकार से यहाँ पर कोऑर्डिनेशन है, ठीक है। आप इसको देख के, ठीक है, हम लोग तो बेसिक रूप बेसिक रूप से क्या करते हैं, ज़्यादा नोटिस नहीं करते, लेकिन साइंस के हिसाब से देखा जाए तो गजब का यहाँ पर कॉम्बिनेशन आपको दिखाई दे रहा है। क्या दिखाई दे रहा है भाई, यहाँ पर यह दिखाई दे रहा है कि खाना जाने का मार्ग अलग, सांस जाने का मार्ग अलग, ऊपर से हम बात भी कर रहे हैं, ठीक है, खाना भी खा रहे हैं, सोच भी रहे हैं कुछ और, और ये सारा चीज़ है ऑटोमेटिक ये चीज़ें हो रही है, ठीक है। अब आ जाइए, ठीक, इसमें से हमको जितना आपको बताना था ये हमने ठीक समझा दिया है। तो इस चित्र के माध्यम से आपको हमने यहाँ पर बेसिक रूप से जानकारी दे दिया है। अब आइए हमारे पीछे के चित्र में, जहां पर हमको और आपको बताना था, ठीक है, इस चीज को हम आगे जाके और एलेबोरेट करेंगे। अब देखिएगा यहाँ पर है क्या, मैं आपको यह बता दूं, ये जो है जिसको हम ट्रेकिया के नाम से जान रहे हैं, ट्रेकिया के ऊपर आप देखिएगा एक विशेष प्रकार की संरचना आपको दिखाई दे रही है, ठीक, ये जो दिखाई दे रहा है गोल गोल, ठीक, ये वास्तव में गोल नहीं है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, ट्रेकिया के ऊपर सी शेप्ड सी शेप्ड रिंग है, रिंग ध्यान रखिएगा, जो कि कार्टिलेज का रिंग है, कार्टिलेजस रिंग है, हेलाइन कार्टिलेज कहते हैं इसको, ठीक है। वह कार्टिलेज जो फ्लेक्सिबल हो, ध्यान रखिएगा, उसी को हम क्या कहते हैं, हेलाइन। एक देखिए ये हमारा कान का, ये भी कार्टिलेज है, ठीक है, तो इसको आप मोड़ लो, कुछ भी कर लो, ठीक है। उसी प्रकार ये गले का भी, ये भी है कार्टिलेज, और ये सी सी शेप है। सी शेप का मतलब ये इस प्रकार गोला नहीं है पूरी तरीके से, ध्यान रखिएगा, ये आधा गोला ऐसा ऐसा करके पूरे गर्दन में इस प्रकार से ये है, ठीक है। क्यों है भाई, इस चीज को भी आप समझ लो। अब ध्यान रखिएगा, आगे एक, एक चित्र और बना रहा हूं मैं, इन सारी चीजों को यहां पर समझा दे रहा हूं। अगर मान लो, अगर मान लो, ठीक, ये है आहार नाल, ठीक है, ये है आपका फेफड़े का नाल, ठीक है, ध्यान रखिएगा, समझा ही देता हूं, ठीक, आहार नाल और फेफड़े का नाल, अगर वो जो शेप्ड है, जो रिंग दिखाई दे रहा है, सी के जगह अगर पूरा सर्कुलर शेप्ड होगा तो पीछे के ओर का स्पेस को वो घेर लेगा, अर्थात जो आपका भोजन इस मार्ग से जा रहा है, ठीक है, पेरिस्टाइटल मोशन कर रहा है ना, वो क्रमानुकुंचन गति करते हुए नीचे की ओर भोजन जा रहा है, ठीक है, उसके एक अवरोध मिल जाएगा, पीछे की ओर रिंग मिल जाएगा। तो इसलिए बॉडी में आप ध्यान रखिएगा, ठीक है, ये स्वतः इस प्रकार से शेप पाया जाता है, ठीक है, जो सामने की ओर से आपको आपके गला को प्रोटेक्ट करता है, अंदर की ओर वो स्मूथ है, ताकि जो भोजन जा रहा है, क्योंकि जस्ट इस ट्रेकिया के नीचे आपका आहार नाल भी है पीछे में, ये तो आपका श्वास नाली, श्वास नाली हो गया। इस श्वास नाली के पीछे में देखिए यहाँ पर लग रहा है ना आपको आवाज़ आ रहा है, यही साउंड बॉक्स है, साउंड बॉक्स बोलता हूँ, वोकल बॉक्स है, बॉक्स है। और यहीं से एक और ना, नाली अंदर की ओर गया पीछे की ओर, जो कि हमारे फूड का मार्ग है, ठीक है। फूड का मार्ग आपको पता है कितना सॉफ्ट है, ठीक है, जो ओसोफेगस है या ठीक है जो आहार नाल है। तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा भोजन का मार्ग को अवरुद्ध कर सकता है, इसलिए ठीक है इस प्रकार से ही बना होता है। अब ध्यान रखिएगा ये दो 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 ब्रांचेस में बटा है। यहाँ पर ये जो ट्रेकिया आप देख रहे हैं दो ब्रांचेस में, इसी पहले ब्रांच को प्राइमरी ब्रोंकाई के नाम से जानते हैं। ध्यान रखिएगा प्राइमरी ब्रोंकाई, समझिएगा एक एक करके, ठीक है, प्राइमरी ब्रोंकाई। इसके बाद यहाँ पर ध्यान रखिएगा अंदर की ओर बढ़ते हुए ये इस प्रकार से पूरा ब्रांचेज में बढ़ जाता है, फिर ये भी आपके बहुत सारे ब्रांचेज में बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से हम ये देखते हैं कि ब्रांचेज दर ब्रांचेज ये इस प्रकार से बढ़ते जाते हैं, ठीक है, समझिएगा इस चीज़ को, ब्रांचेज दर ब्रांचेज ये इस प्रकार से बढ़ जाते हैं, ठीक है। और इसके सिरे में गोल गोल एक संरचना पाया जाता है, इस प्रकार से गोल गोल संरचना, ठीक, ध्यान रखिएगा गोल गोल संरचना, इसी को हम ठीक एल्वोलाई के नाम से जानते हैं। ये जो गोल गोल संरचना है इसी को किस नाम से हम जान रहे हैं, एल्वोलाई, एल्वोलाई, ठीक, यानी हिंदी में कहें तो वायु कुपिका, वायु कुपिका, ठीक। तो ध्यान रखिएगा इसी वायु कुपिका में वायु आता है और उसी के ऊपर हमारे ब्लड वेसल्स होते हैं। और ये वायु कुपिका जो है कुछ इस प्रकार से दिखता है, ये सिंगुलर वायु कुपिका है। अब ध्यान रखिएगा इसी वायु कुपिका को हमने यहाँ पर, ठीक है, बड़ा करके रखा, उसी वायु कुपिका को, ठीक है, हम एल्वोलाई भी कहते हैं, ध्यान रखिएगा। और एल्वोलाई के लिए जो ब्रांचेस गई हैं इसी को ब्रोंक्योल्स कहते हैं, ध्यान रखिएगा। एल्वोलाई से जुड़ा हुआ जो शाखा है छोटा छोटा डंडी है, जैसे पत्ते का जो डंडी होता है, ठीक है, तो उसी तरह ये जो आपका एल्वोलाई है, इस एल्वोलाई को जो जोड़ के डंडी रखा गया था उसी को ब्रोंक्योल्स कहते हैं, ठीक, आया समझ में। अब हम आगे बढ़ते हैं, अब इसका हम देख लेते हैं कि ये वृहद रूप है, ठीक है, ये आपका वृहद रूप है। अब देखिएगा इस रूप को भी समझिए, ये एक लेयर है, ठीक है, ये दिखाई दे रहा है साफ साफ, ये एक लेयर है, ये वाली लेयर। अब ये क्या हो रहा है, यहाँ से एयर अंदर की ओर आ रहा है और बाहर की ओर जा रहा है। कहने का मतलब ऑक्सीजन वाला एयर अंदर जा रहा है और कार्बन डाइऑक्साइड वाला एयर बाहर जा रहा है। और इसी के बगल से ध्यान रखिए ब्लड भी जा रहा है, ठीक, यानी आरबीसी जा रही है। और वास्तव में ये तीन लेयर से बना है, तीन परत पाए जा रहे हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा कितने परत पाए जा रहे हैं, तीन परत पाए जा रहे हैं। जैसे कि यहाँ पर देखिएगा, ठीक है, वन सेल थिकनेस, ये आपका पहला परत है, ठीक है, स्क्वामस एपिथेलियम, ठीक, ध्यान रखिएगा वॉल, इसका नाम है स्पेस स्क्वामस एपिथेलियम वॉल, जो सबसे पहला वॉल है। दूसरा का नाम है बेसमेंट सबस्टेंस, ठीक है, और तीसरा का नाम है इंडोथीलियम, ठीक है। तो ये नहीं पूछने वाला कहीं पर, बस ये जान लीजिए कि तीन स्टेप, तीन इसमें पतली पतली झिल्लियाँ पाई जाती और वो भी कुल मिला के एक एम एम से भी कम रहती है, ठीक है। अब मैं आपको बता दूं, यहाँ पर ब्लड जा रहा है, ब्लड ब्लड, तो ध्यान रखिए ये जो ब्लड का मार्ग है, इस ब्लड के मार्ग में क्या हो रहा है, ठीक, जब ब्लड यहाँ से जाता है तो ये ऑक्सीजन वाला जो ब्लड है इसी में डिफ्यूज़ हो जा रहा है, ठीक है। और ये ऑक्सीजन जो यहाँ पर जो ब्लड के साथ जो हीमोग्लोबिन है, वो हीमोग्लोबिन उस ऑक्सीजन को कैरी करके अपने साथ ले जा रहा है हीमो आपका ऑक्सी हीमोग्लोबिन के रूप में, ठीक है। और ध्यान रखिएगा जिस आपके आरबीसी के साथ कार्बन डाइऑक्साइड CO2 है, वो क्या कर दे रहा है, इधर रिलीज कर दे रहा है। ये प्रक्रिया जो है प्रेशर ग्रेडियंट्स की मदद से होता है, ध्यान रखिएगा यहाँ पर, ठीक है। जो दाब प्रवणता होती है उसी के कारण दोनों अपने आप आसपास में ये डिफ्यूज करते हैं, ठीक है। ऑक्सीजन जो है ब्लड में चला जा रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड जो है वायु कुपिका में वापस आ जा रही है। ये देखो इस प्रकार से वायु कुपिका है, ठीक है। और इसी वायु कुपिका यानी एल्वियोलाई के ऊपर पूरे ब्लड वेसल्स पूरे फैले हुए हैं कैपिलरीज के रूप में, एकदम पतले पतले कैपिलरीज। और ये वाले डिफ्यूजन का प्रोसेस यहाँ पर होता है और इसी के माध्यम से कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का ध्यान रखिएगा ये क्या हो रहा है, एक्सचेंज ऑफ गैसेस हो रहा है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा एक्सचेंज ऑफ गैसेस, ये चित्र भी आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक, respiratory ऑर्गन को देखते हैं कैसे जो है ये रेस्पिरेशन परफॉर्म होता है, कैसे ये रेस्पिरेशन होता है, इस काम को देख लेते हैं। ये जो रेस्पिरेशन है ये भी ना दो प्रकार के स्टेप में है, जिसको चर्चा हम पहले कर चुके हैं। तो ध्यान रखिएगा पहले स्टेप की चर्चा करते हैं। पहला को हमने क्या नाम दिया था, जब हम सांस को अंदर लेते थे, ठीक, तो हमने कहा था अंतःश्वसन। क्या कहा था? अंतःश्वसन, ध्यान रखिएगा, अर्थात इंस्पिरेशन, ठीक। दूसरा कहा था, ठीक, एक्सपिरेशन, अर्थात निःश्वसन, निःश्वसन। तो इसका मतलब बड़ा सिंपल सा है, इस चीज को समझ लीजिए, ठीक है। ऑक्सीजन जनित वायु को अंदर की ओर लेना और कार्बन डाइऑक्साइड जो वायु को बाहर की ओर छोड़ना, अर्थात अंतःश्वसन वह श्वसन है जिसमें ऑक्सीजन जनित वायु को हम फेफड़े के अंदर लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड जो जनित वायु उसको बाहर की ओर छोड़ना निःश्वसन कहलाता है, ठीक है। ये कब होता है तो इसको समझने के लिए, ठीक है, दो तीन स्टेप को आपको समझना पड़ेगा। ये फेफड़े का एक अलग तरह का आपका डायग्राम है। अब मैं आपको, ठीक है, कुछ वर्ड्स और मैं लिख रहा हूँ, उसको थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। यहां पर ध्यान दीजिए, यहां पर दो फैक्टर हैं, ठीक। ये जो आपकी चीजें हो रही ना, बेसिकली दो फैक्टर काम करेगा, दो फैक्टर। पहला फैक्टर होगा pressure gradient, pressure gradient. Pressure gradient का मतलब होता है दाब प्रवणता, आ रहा समझ में? दाब प्रवणता, ठीक है, अर्थात वायुमंडल के मतलब का दाब, यानी कि हमारे शरीर से बाहर का दाब और हमारे फेफड़े के अंदर का दाब, ये जब अलग अलग रहता है तब जाके ये परफॉर्म होता है, ठीक है। इसी को दाब प्रवणता कहते हैं, प्रेशर ग्रेडियंट कहते हैं। और आपको ये भी बता दूं कि ये जो फंक्शन है, ये जो रेस्पिरेशन आप कर रहे हैं, जो श्वसन कर रहे हैं, ब्रीदिंग कर रहे हैं, ये जो है रेगुलेट होता है हमारे मेड्यूला ओब्लांगटा के माध्यम से, ध्यान रखिएगा, ठीक है। मस्तिष्क का हिस्सा ये भी एग्जाम में पूछा था, साथ ही साथ पोन्स, ये दो पार्ट, ठीक है, हमारे शरीर के, हमारे ब्रेन के दो पार्ट है। पहला पार्ट हो गया मेड्यूला ओब्लांगटा और दूसरा हो गया पोन्स। इन दोनों की मदद से रेस्पिरेशन या ब्रीदिंग का प्रोसेस जो है वो रेगुलेट होता है। श्वसन का जो क्रिया है, क्रिया की बात कर रहे हैं, सेलुलर रेस्पिरेशन की बात नहीं कर रहे हैं, श्वसन की क्रिया जो है वो रेगुलेट होती है, ठीक है। चलिए अब चलते हैं, दोनों को पढ़ते हैं, ठीक है। सबसे पहले आप पहला डायग्राम को देखिएगा। ये डायग्राम में ये जो फेफड़े का लेटरल साइड है, ध्यान रखिए, लेटरल मतलब साइड का, पीछे की ओर रीढ़ की हड्डी है, सामने की ओर पसलियां हैं ये, ठीक। ये जो आप देख रहे हैं ये पसली है, ठीक है। नीचे आपको पता है कि हमारे जस्ट फेफड़े के नीचे, ठीक है, एक विशेष प्रकार का आवरण पाया जाता है जिसको हम डायफ्राम के नाम से जानते हैं। क्या कहते हैं? डायफ्राम, ठीक, ध्यान रखिएगा, डायफ्राम के नाम से जानते हैं, ये डायफ्राम है, ठीक है। अब चलिए पहला स्टेप, पहला देख लेते हैं हम, अंतःश्वसन अर्थात ऑक्सीजन युक्त वायु को अंदर की ओर लेना, ध्यान रखिएगा। ये कब होता है भाई, कब ये अंदर की ओर आएगा, ठीक है, अंदर तब आएगा जब अंदर में आयतन बड़ा हो। तो सबसे पहला प्रोसेस सही होता है, हमारा मस्तिष्क इस सारी चीज़ों को रेगुलेट करता है, ठीक है। अब हम आते हैं दाब प्रवणताओं को समझते हैं, ठीक है। दाब में किस प्रकार का दाब होता है उसको देखते हुए आगे चढ़ते हैं। अब ध्यान रखिएगा, ठीक है, pressure within the lungs is lesser than, ठीक है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर। अब देखिएगा, ठीक, यहां पर जो दाब है इसका जब कम रहेगा, ठीक है, फेफड़े के अंदर, और फेफड़े के बाहर जब दाब अधिक रहेगा, अधिक रहेगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा यहाँ पर दाब कम है, यहाँ पर यानी वायु कम है, ठीक है। दाब ज़्यादा है का मतलब ये बाहर में ऑक्सीजन की मात्रा या वायु की मात्रा ज़्यादा है, तो हमेशा ज़्यादा से कम की ओर ये क्या होता है, गमन करता है। तब इसी स्थिति में, ठीक है, एयर क्या करता है, इस प्रकार से अंदर की ओर आता है। और ये दाब प्रवणता कैसे होता है, दाब प्रवणता तब होता है जब आप ऐसे करो, आपके आपके फेफड़े को जो फुलाओगे, ठीक है, वो क्या करता है, खींचता है, तो बाहर के वायु को अपने अंदर खींचता है। लेकिन अंदर में ये जो खींचने का काम कैसे होता है, यही काम परफॉर्म होता है आपका, मैंने बताया ना, मेड्यूला ऑब्लांगटा और आपका पोन्स, ये क्या करता है, ठीक है, हमारे जो सीना है, ठीक है, या हम बोलें कि हमारा जो ये फेफड़े हैं, फेफड़े के आसपास में एक प्रकार का मसल्स पाया जाता है जिसको इंटरकोस्टल मसल्स कहते हैं। वो इंटरकोस्टल मसल्स सबसे पहले खिंचाव उत्पन्न करते हैं, ठीक है। ध्यान रखिए, जब खींचेंगे, ठीक है, तो ये बाहर की ओर आता है डायफ्राम, ठीक है, और पसलियां जो भी बाहर की ओर जाती है। जब मांसपेशियों में, मान लो ये मांसपेशी है, ये इसमें जब खिंचाव उत्पन्न होगा, इस प्रकार से जब खींचेंगे हम इसको ऐसे, ठीक है, तो ये फेफड़ा मतलब डायफ्राम नीचे की ओर जाएगा और पसली भी बाहर की ओर जाएगा, तो अंदर जो है हमारे पास आयतन जो है बढ़ जाता है और उसी स्थिति में वायु अंदर की ओर आता है, ठीक है। ध्यान रखिएगा, ये पहला कंडीशन है। वायु तब आ रहा है, सांस ले रहे तो देखिएगा आपको सीना फूला हुआ दिखाई देगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ज़्यादा वॉल्यूम क्रिएट हुआ। क्यों क्रिएट हो गया? ये प्रोसेस हमने खींचने का प्रोसेस किया ना, लेकिन स्वतः जब आप देखेंगे तो जो इस स्थिति में क्या होता है, हमारे फेफड़े के अंदर का दाब, दाब जो है कम रहता है, ठीक है, इन कंपेरिजन टू वायुमंडल के। और यही एक ये भी फैक्टर होता है कि हम इसको खींच पा रहे हैं। अगर बराबर हो जाए तो ऐसे अगर खींचेंगे भी तो नहीं आएगा ऑक्सीजन। मान लो अगर यहाँ पर निर्वात उत्पन्न कर दिया जाए, अब मैं सांस खींचूँ ऐसे करके जोर से, नाक से, आने ही वाला नहीं, क्योंकि हवा ही नहीं है, ठीक है। तो अब समझिएगा कि दाब प्रवणता क्या है, ये समझ में आ गया आपको। दूसरी स्थिति बता दे रहे हैं, ठीक है, जब प्रेशर की बात है ना भाई, देखो प्रेशर की बात है, अब यहाँ पर प्रेशर अधिक है, ठीक है, और बाहर में यानी वायुमंडल में अब प्रेशर क्या है, कम है। ध्यान रखिएगा क्या है, वायुमंडल में प्रेशर अब कम है। अब इस स्थिति में क्या होता है, इस स्थिति में वही जो इंटरकोस्टल जो मसल्स कहते हैं वो शिथिल हो जाता है। जब वो इंटरकोस्टल मसल्स शिथिल होता है तो रिब्स जो है वापस अंदर की ओर आते हैं और डायफ्राम भी नीचे से ऊपर की ओर जाता है, ठीक। तो अंदर में ये होता है, जैसे कि अब ये पहले फैला हुआ था, अब फैला होने के बजाय संकुचित हो जाएगा, पसली भी नीचे जाएगा, डायफ्राम भी नीचे जाएगा, तो आपका फेफड़ा का आकार कम होगा। यानी जैसे बैलून को फुलाने के बाद हम इसे दबाते हैं तो अंदर की वायु बाहर की ओर जाती है, बस वही प्रोसेस होगा, ठीक है। यानी कि हम ये समझो कि हम उसको ना, वो जो इंटरकोस्टल मसल्स है वो शिथिल हो गया, ठीक है। शिथिल होने का मतलब कि ये जो खिंचाव था, मतलब जो आपका एक्सपेंशन था, वो एक्सपेंशन कम होगा, कम होगा तो अंदर की वायु जो है बाहर जाएगी, और यही स्थिति है आपका निःश्वसन की, या अर्थात वायु अंदर से बाहर की ओर जाना। आया समझ में आपको? तो आगे बढ़ते हैं अगले स्लाइड पे। अब ध्यान रखिएगा, हम अब देख लेते हैं transportation of gases. Transportation gases का मतलब एक्सचेंज तो हो गया, एक्सचेंज जो आपको समझ में आ गया कि किस प्रकार ऑक्सीजन जो है ब्लड के हीमोग्लोबिन के साथ मिलकर ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनाता है और शरीर के कोशिकाओं के विभिन्न हिस्से में पहुंच जाता है, ठीक है। दूसरा पार्ट आप ये भी देखें कि विभिन्न हिस्सों से यानी कोशिकाओं से जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो हीमोग्लोबिन के साथ मिलकर कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बनाता है और वो फिर उसी ब्लड के माध्यम से फेफड़े पे आता है, लंग्स पे आता है, फिर वहां पर एक्सचेंज ऑफ गैस की मदद से ठीक निःश्वसन द्वारा बाहर चला जाता है। तो अंतःश्वसन में ऑक्सीजन लिया और निःश्वसन में हमने कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ा। छोड़ते बहुत सारी चीज़, लेकिन बेसिक कंपाउंड की हम बात कर रहे हैं, बेसिक गैस की बात कर रहे हैं। ट्रांसपोर्टेशन की बात करो भाई, तो ट्रांसपोर्टेशन का सबसे बड़ा जरिया हमारे बॉडी में है तो वो है ब्लड।
Blood is the medium of transport of oxygen and carbon dioxide. तो यहाँ पर एक फिगर दिया हुआ है, ठीक, वो आपसे पूछा जा सकता है। About 97% of oxygen carried by the RBCs. ध्यान रखिएगा, आरबीसीज का मतलब ब्लड, ब्लड का मतलब अगर ब्लड है तो ब्लड में आरबीसी है, रेड ब्लड कार्पसल्स। रेड इसलिए रेड है कि उसके अंदर हीमोग्लोबिन है, हीम नाम का उसमें आपका पिगमेंट है और हीम का कलर रेड है, और वो वही हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को पकड़ के कैरी करने का काम करता है, दूसरे किसी में यह कैरेक्टर नहीं है। तो सीधी सी बात है, ठीक है, 97% ऑफ ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करता है आरबीसी, और आरबीसी में होता है क्या है भाई, हीमोग्लोबिन होता है, हीमोग्लोबिन, और यही ऑक्सीजन को अपने आप में इस प्रकार से बॉन्ड करके ऑक्सी हीमोग्लोबिन बना लेता है। दूसरा जो रिमेनिंग 3% ऑफ जो कार्बन डाइऑक्साइड, मतलब यहाँ 3% बाकी गैस की बात कर रहा है, ठीक है, बाकी गैस में जो 3% कार्बन डाइऑक्साइड है ये कैरिड बाय प्लाज्मा होते हैं। तो ध्यान रखिएगा, ठीक है, प्लाज्मा के माध्यम से, वो यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड नहीं जा रहा है यहाँ पर, ठीक, वो प्लाज्मा के माध्यम से मिल रहा है, क्योंकि जो हम इनटेक कर रहे हैं ना, ये इनटेक की बात है ना, समझो इनटेक जो, ठीक है, वायु है, वायु की बात कर रहे हैं, वायु में भी ऑक्सीजन भी है, कार्बन डाइऑक्साइड के साथ बहुत सारे गैस हैं, तो उस गैसों में से जो 97% ऑक्सीजन जो है वो आरबीसी लेके चला जा रहा है, ठीक है, लेकिन 3% कार्बन डाइऑक्साइड को कौन लेके जा रहा है, प्लाज्मा कैरी कर रहा है। चलिए, nearly 20 to 30, 25% of carbon dioxide transported by, ठीक है, ध्यान रखिएगा कार्बन डाइऑक्साइड लिख दिया यहाँ पर, ठीक है, ट्रांसपोर्टेड बाय कार्बन डाइऑक्साइड नहीं होना चाहिए, यहाँ पर होना चाहिए आरबीसी, क्या होना चाहिए, आरबीसीज, ठीक, ध्यान रखिएगा, सुधार लीजिएगा, ये गलत यहाँ टाइप हो गया है, ठीक है। क्या हो जाएगा भाई, nearly 20 to 25% of carbon dioxide was transported by RBCs. क्यों, ये अब वापसी की बात कर रहा है, ठीक, ध्यान रखिएगा, ये आपका बाहर की बात कर रहा है, यानी कि अब बाहर की ओर कार्बन डाइऑक्साइड को जाना है तो 25 से, ठीक है, अब 20 से 25% जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो आरबीसी, अर्थात आरबीसी में क्या है, हीमोग्लोबिन है, और हीमोग्लोबिन के साथ ये मिलके कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बनाएगा, फिर उस चीज़ को फेफड़े पे लाएगा और फिर वहां पर कार्बन डाइऑक्साइड को मुक्त करेगा। लेकिन अभी भी आपको बता दूं जो बड़ा पार्ट है, ठीक है, 70% of carbon dioxide was carried by या ट्रांसपोर्टेड बाय बाइकार्बोनेट्स। अलग अलग प्रकार के बाइकार्बोनेट्स हैं, बाइकार्बोनेट एक नहीं, बहुत सारे प्रकार के बाइकार्बोनेट्स वो परिवहन करते हैं। तो सिंपल सी बात है, ठीक है, ऑक्सीजन की परिवहन तो अगर आपसे बात किया जाए तो सबसे बड़ा मीडियम है आरबीसी, दूसरा सबसे बड़ा मीडियम है आपका, ठीक है, ले जाने में प्लाज्मा, क्योंकि जो हम गैस लेके जा रहे हैं उस गैस में प्लाज्मा आपका कार्बन डाइऑक्साइड भी है, तो उस ले जाने वाले अंदर की ओर की बात कर रहे हैं, ठीक, प्लाज्मा जो है कार्बन डाइऑक्साइड को कैरी करता है। बाहर की ओर बात करें तो अंदर से बाहर की ओर लाने में, ठीक है, आरबीसीज है, ठीक है, कितने परसेंट, 25% तक, क्योंकि का आपका कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बना के ले आ रहा है, लेकिन ध्यान रखिए मैंने बताया था ना स्थायी यौगिक बना लेता है, अगर ये पूरा का पूरा हंड्रेड परसेंट को तो कैरी नहीं कर पाएगा, तो अधिकतर चीज़ों को कैरी करता है, ठीक है, आपका बाइकार्बोनेट्स। तो ये हो गया यहाँ पर। लेकिन अभी भी आपको एक चीज़, ये चीज़ नहीं समझ में आया भाई ये कहाँ जा रहा है, कहाँ आ रहा है, किधर को तुम आती हो, किधर को तुम जाती हो, तो ये क्यों नहीं आ रहा समझ, क्योंकि ये डायग्राम आपने नहीं समझा है और ये डायग्राम को आप इस प्रकार नहीं समझ सकते हो, ठीक है, आपको बताना पड़ेगा। ठीक, देखिए ये है क्या, ये है लंग्स अर्थात फेफड़े। ठीक, एक यहाँ पर सिंबॉलिक डायग्राम बनाया गया, ये है लंग्स, ठीक है, फेफड़े। ठीक, अब मैं ये बताऊंगा कि फेफड़े में क्या होता है, तो वो बेमानी होगी, आपको पता चल गया है फेफड़े। ठीक है, यहाँ पर हो रहा है एक आपका एक्सचेंज ऑफ गैस, क्लियर है। ठीक है, तो ये वह पोर्शन है जहां पर क्या वर्क परफॉर्म हो रहा है, एक्सचेंज ऑफ गैस हो गया, अर्थात ऑक्सीजन जो है अंदर की ओर और यहीं से कार्बन डाइऑक्साइड बाहर की ओर चला गया। ठीक, ब्लड वेसल्स के माध्यम से ये चला हमारे पंपिंग मशीन हृदय के पास। तो यह है हमारा हृदय, ध्यान रखिएगा, यह है हमारा हृदय, ठीक है, यह है हृदय, इसके पास पहुंच गया, समझे, ये है हृदय। बना लो भाई, दिखना चाहिए यहाँ पर ठीक से। वाइट में है तो वाइट में आपको नहीं दिख रहा होगा, तो इसलिए इसको कलरफुल बना रहे हैं। चलो ज़्यादा कलर भी नहीं करें, ठीक, नहीं तो कलर ही करते रह जाएंगे। चलिए ये हो गया हृदय। अब हृदय का काम ही पता है आपको, पंपिंग मशीन है। पूरे घर में जैसे मोटर मोटर के वजह से हर टंकी तक, हर रूम में, हर कमरे तक पानी पहुंच जाता है, ठीक है। तो उसी प्रकार इसी हृदय की मदद से पूरे ब्लड में क्या करता है, यह ऑक्सीजन युक्त ब्लड को पूरे ब्लड में फैला देता है और ब्लड मतलब पूरे बॉडी में फैला देता है। और बॉडी में फैलाने का मतलब हर एक सेल तक पहुँचा देता है, हर एक टिश्यू तक पहुँचा देता है। और उसी टिश्यू के स्तर पर एक विशेष काम होता है, ठीक। फिर यहाँ पर डिफ्यूज़न होता है, तो ये है टिश्यू, ठीक है, ध्यान रखिए ये है आपका, ठीक है, डिफ्यूज़न। फिर यहाँ पर डिफ्यूज़न होगा, डिफ्यूज़न, डिफ्यूज़न का मतलब होता है विसरण। अब देखिएगा एक एक कोशिका है या एक एक टिश्यू है, फिर कार्बन डाइऑक्साइड जो है इधर से बाहर की ओर जा रहा है और ऑक्सीजन जो है अंदर की ओर आ रहा है। ये कोशिका के अंदर ये एक कोशिका है, ये एक कोशिका है, ये अगला कोशिका है, तो तीन कोशिका यहाँ पर बना है। तो किस प्रकार यहाँ से ऑक्सीजन जो बाहर जा रहा है इस ब्लड वेसल्स में, और इसी ब्लड वेसल्स से आपका, सॉरी उल्टा हो गया, ठीक है, किस प्रकार कार्बन डाइऑक्साइड है इस सेल से बाहर जा रहा है और किस प्रकार ऑक्सीजन इस ब्लड वेसल से हमारे सेल में जा रहा है। तो यही वो फाइनल आपका डायग्राम था। कहने का मतलब है पूरे बॉडी में किस प्रकार गैस का एक्सचेंज होता है, यहाँ तक आपको पूरी तरीके से समझ में आ गया होगा। तो हमारा जो चैप्टर था उसी चैप्टर के हिसाब से हमने दिया, बताया यहाँ पर। और ये जो हमने शुरू में जो डायग्राम बनाया है, यहाँ से बहुत सारे प्रश्न आपको बनेंगे यहाँ से, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा यहाँ से बहुत सारे प्रश्न बनेंगे, ठीक है। ट्रेकिया के माध्यम से आपका भोजन जो है मतलब सांस जो है अंदर आता है, लेकिन ट्रेकिया अलग पाइप है और आपका ध्यान रखिएगा इसको विंड पाइप भी हम कहते हैं, ठीक है। और उसके पीछे में हमारा भोजन के जाने का मार्ग है। तो दो अलग अलग मार्ग हैं। इस डायग्राम को अच्छे से पढ़िएगा, देखिएगा, ठीक है, और साथ ही साथ इस वाले डायग्राम को समझ लीजिएगा। तो यहाँ पर समझने के लिए बड़ा सिंपल सा फंडा है कि अगर इस चैप्टर से प्रश्न पूछेगा तो सामान्यतः आप ये समझिए इस चैप्टर से यहाँ नामकरण पूछेगा और काम पूछेगा, ठीक है। अंतःश्वसन क्या होता है, ठीक है, दाब प्रवणता क्या है, किस प्रकार से यहाँ दाब होता है, इसको कंडक्ट कौन करता है, तो मेडुला ऑब्लांगटा और पोन्स कंडक्ट करता है, ठीक है। अंतःश्वसन क्या है, निःश्वसन क्या है, इसकी परिभाषा देके आपको सही निम्न में से कौन सही है, निम्न में से कौन गलत है पूछ सकता है। ग्लोटिस, एपिग्लोटिस या गलेट के बारे में आपसे प्रश्न पूछ सकता है। तो ठीक है, यहाँ तक आपको समझ में आ गया। तो इस चैप्टर को बस हम यहीं पर कंप्लीट करते हैं, फिर अगले वीडियो में फिर आपसे मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।